तो हेलो बच्चों, welcome to today's class. आज की क्लास में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। I am sure कि आप सबकी पढ़ाई बहुत ही बढ़िया चल रही होगी और आप बिल्कुल अच्छे से मन लगा के पढ़ाई कर रहे होगे, और यार करनी भी चाहिए, क्योंकि अब आपके आने वाले एग्जाम में as you are preparing for CA Foundation December 2022 attempt, आपके आने वाले एग्जाम में अराउंड 60-65 डेज रह गए हैं। एंड ये लास्ट के 60 डेज 65 डेज सबसे क्रूशियल टाइम है जहां पे आपको अपना बेस्ट देना है, और ये बेस्ट देना भी चाहिए, क्योंकि हम जब लाइफ में कोई टारगेट सेट करते हैं तो उस टारगेट को अचीव करने के लिए हमें छोटे-छोटे स्टेप लेने पड़ते हैं। तो जो आपने टारगेट सेट किया है अपने लिए, that is you want to become a chartered accountant, आप एक सीए बनना चाहते हो, तो CA Foundation एक उसका पहला स्टेप है। CA Foundation को क्लियर करे बिना आप चार्टेड अकाउंटेंट की जर्नी को स्टार्ट ही नहीं कर सकते। I am sure कि आपकी जर्नी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, लेकिन असली जर्नी स्टार्ट तब होती है जब आप CA Foundation को क्लियर करके सीए इंटर के अंदर अपना पहला कदम रखते हो। तब एक्चुअली आपको एक डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट्स, डिफिकल्ट चीजें पढ़ने को मिलती हैं। मैं ये नहीं बोल रहा कि CA Foundation क्लियर करना आसान है, बट I am saying कि आपकी जो रियल जर्नी स्टार्ट होगी ना, वो CA Foundation के बाद स्टार्ट होगी। लेकिन CA Foundation क्लियर तो करना पड़ेगा, और CA Foundation को क्लियर करने के लिए आपके पास सिर्फ 60-65 डेज हैं, ठीक है। तो इस टारगेट को अचीव करने के लिए कुछ छोटे-छोटे स्टेप्स आपने रखने हैं। मानो कि आपका शॉर्ट टर्म गोल है CA Foundation क्लियर करना। उस CA Foundation को क्लियर करने के लिए अब आपके स्टेप्स क्या होने चाहिए, ये अपने माइंड में क्लियर कर लो। सबसे पहले अपना एक टाइम टेबल आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए। आपकी स्टडी टेबल के सामने टाइम टेबल लगा होना चाहिए कि आप कितने घंटे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ोगे, एक दिन में एक सब्जेक्ट पढ़ोगे या एक दिन में दो सब्जेक्ट पढ़ोगे। मैं कभी भी किसी बच्चे को दो से ज़्यादा सब्जेक्ट पढ़ने के लिए एक दिन में नहीं बोलता। I think एक दिन में दो सब्जेक्ट पढ़ना इज मोर देन इनफ। एक प्रैक्टिकल पढ़ लो, एक थ्योरी वाला सब्जेक्ट पढ़ लो कि बोर भी ना हो और धीरे-धीरे सिलेबस भी कवर होता जाए। और कितने घंटे पढ़ना है, कोई बोलता है 12 घंटे, 14 घंटे, 16 घंटे। अगर कोई मुझसे बच्चा पूछे कि सर कितने घंटे पढ़ना चाहिए, so my answer would be कि आपको अब इस टाइम पे जब आपके पास सिर्फ 2 मंथ्स हैं एग्जाम से पहले, आपको टाइम काउंट नहीं करना चाहिए। आपको ये काउंट करना चाहिए कि आपका सिलेबस कवर हो रहा है या नहीं हो रहा, क्योंकि इस टाइम पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है कि सिलेबस कवर करना, कि सिलेबस को हम 100% कवर करके जाएं, सिलेबस में कोई भी पॉइंट नहीं छूटना चाहिए।
उसके बाद आपके पास स्टडी मटेरियल कौन सा है, आपने कौन सी videos देखनी है, चाहे आप मेरी videos देखो, चाहे आप किसी और की टीचर की वीडियो देखो, लेकिन आपके माइंड में आपका प्लान बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि आपने क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। कुछ लोगों को रात में पढ़ना पसंद होता है, कुछ लोग दिन में पढ़ते हैं, वो आप बिल्कुल अब क्लियर कर लो, अब डाउट नहीं होना चाहिए आपके माइंड में। तो ये सब छोटे-छोटे स्टेप्स हैं। अब छोटे-छोटे स्टेप्स के साथ-साथ अगर अब इस टाइम पे ना दो तरह के बच्चे होते हैं, एक जिन्होंने पढ़ाई ऑलरेडी दो महीने पहले स्टार्ट कर दी होती है, कुछ बच्चे अब पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो जो बच्चे ने पढ़ाई पहले स्टार्ट कर दी है वो हमारी क्लास से रिवीजन कर सकते हैं, जो हम पढ़ाएंगे उससे अपने कॉन्सेप्ट्स को और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। और जिन बच्चों ने अभी पढ़ाई स्टार्ट करी है, अभी पढ़ना स्टार्ट किया है CA Foundation एग्जाम के लिए, तो डेफिनेटली आप हमारी videos को देखकर एक पास करने जितने मार्क्स लेके आ सकते हो। मैं आगे यही बताऊंगा कि पास के लिए कितने मार्क्स चाहिए और economics कैसे एक गेम चेंजर की तरह काम करता है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि एक स्टेप तो ये हुआ कि आपने रिवीजन करनी है। रिवीजन के बिना आज के टाइम में, चाहे आप अपनी लाइफ के किसी भी स्टेज पे हो, अभी आप सीए का एग्जाम दे रहे हो, आपने इससे पहले इलेवन ट्वेल्थ का एग्जाम दिया है, कुछ बच्चे आपकी एज के इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे होंगे, कुछ बच्चे ग्रेजुएशन के बाद यूपीएससी की, सीडीएस की यानी कि आर्मी के एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं। तो आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो ना, आज के टाइम में किसी भी एग्जाम को, अगर वो competitive एग्जाम है, CA is not a competitive exam basically, लेकिन कोई भी एग्जाम है उसे क्लियर करने के लिए आपको दो चीजें, दो स्टेप्स आपके बहुत क्लियर होने चाहिए। One is revision and second is practice. हमारा जो सब्जेक्ट है that is business economics and business commercial knowledge, जो कि पेपर फोर है आपका CA Foundation में, वो आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से भरा हुआ है। आपके सौ के सौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, तो एक तो आपका पॉइंट यहां पे क्लियर हुआ है कि आपको लिखना नहीं है कुछ भी, आपने माइंड में कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है और वहां जाके चार में से एक करेक्ट ऑप्शन टिक कर देना है। ठीक है, तो वहां पे आपको पहले तो कॉन्सेप्ट को रिवाइज करना है अच्छे से और उसके बाद आपको उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है। एंड मैं आपको ये बात बहुत क्लियरली बोलता हूं कि अगर आप आज के दिन से प्रैक्टिस करना चालू कर दोगे ना, चाहे आप तीस क्वेश्चन करो दिन के, चालीस क्वेश्चन करो, पचास क्वेश्चन करो, मैं आपको गारंटी देके बोलता हूं कि आपका एग्जाम क्लियर करने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता। अगर आपने रिवीजन आज के दिन से ठीक से कर ली और प्रैक्टिस कर ली एमसीक्यूज यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, तो आपके एग्जाम को क्लियर होने से कोई भी नहीं रोक सकता। ठीक है दोस्त, तो CA Foundation की ना एक बहुत खास बात है, मैं नेक्स्ट इस पॉइंट पे बात करना चाहता हूं कि CA Foundation में आप जो भी पढ़ोगे ना, चाहे आप economics के अंदर पढ़ो, चाहे आप बिजनेस कमर्शियल नॉलेज के अंदर पढ़ो, चाहे आप मैथमेटिक्स में पढ़ो, चाहे आप अकाउंट्स के अंदर पढ़ो, कुछ भी ना एकदम नया नहीं है। आप ऑलरेडी ये सब चीजें इलेवन ट्वेल्थ के अंदर पढ़ के आ चुके हो। चाहे मैं डिमांड की बात करूं, economics के अंदर डिमांड पढ़ते हैं, कंज्यूमर बिहेवियर पढ़ते हैं, प्रोडक्शन पढ़ते हैं, कॉस्ट पढ़ते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके लिए सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल नए हैं, ऐसा तो नहीं है ना यार, क्योंकि ऑलरेडी आप ये कॉन्सेप्ट अच्छे से इलेवन ट्वेल्थ के अंदर पढ़ के आ चुके हो। लेकिन अब जो अप्रोच आपके पढ़ने की इलेवन ट्वेल्थ के अंदर थी, अब आपको अपनी अप्रोच को चेंज करना पड़ेगा। पहले हमारी अप्रोच क्या थी इलेवन ट्वेल्थ में? अगर मैं आपसे, अ, माइक्रो की या मैक्रो की बात करूं तो हम क्या करते थे, हम कॉन्सेप्ट को सिर्फ रट लेते थे। ग्राफ कैसे बनेगा वो रट लिया, कि डिमांड ग्राफ कैसे बनेगा वो रट लिया, पीपीसी कर्व कैसे बनेगा वो रट लिया, इंडिफरेंस कर्व कैसे बनेगा वो रट लिया, है ना, कि डिमांड को भाई शिफ्ट, डिमांड कर्व शिफ्ट कब होता है ये रट लिया, समझा नहीं कि वो शिफ्ट हो क्यों रहा है, है ना, कि भाई जो डिमांड कर्व में आपका एक तो राइटवर्ड लेफ्टवर्ड शिफ्ट होता है और एक मूवमेंट डिमांड कर्व पे ही होती है, है ना। तो हमने ये नहीं समझा कि भाई लेफ्टवर्ड शिफ्ट क्यों होता है, राइटवर्ड शिफ्ट क्यों होता है। हमने business economics के अंदर पढ़ते हुए इन सब बातों को डिटेल में समझना है, और कोई डिफिकल्ट चीज नहीं है यार, जो हम पढ़ चुके हैं उनके लॉजिक्स को समझना है। थोड़ा एक्स्ट्रा ही पढ़ना पड़ेगा यार, ऑब्वियसली ना, ट्वेल्थ तो क्लियर हो गई है, अब ट्वेल्थ के बाद अगर आप किसी एग्जाम के लिए पढ़ने जा रहे हो तो definitely you have to study bit extra, और कुछ आपको एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा और कुछ आपको चीजें जो ऑलरेडी पढ़ चुके हो उनको और डीप पढ़ना पड़ेगा, यानी कि आपकी पढ़ने की अप्रोच यहां पर चेंज हो जाती है। अब अप्रोच की टेंशन आप मेरे पे छोड़ दो, वो हम अपनी क्लासेस में डेफिनेटली एकदम सिंपल तरीके से प्यार से उसे कवर करेंगे। And I will try my best कि हम मैक्सिमम से मैक्सिमम एमसीक्यूज यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, चाहे वो आपके आईसीएआई के मटेरियल के अंदर दिए गए एमसीक्यूज हों, चाहे वो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के एमसीक्यूज हों, हम ट्राई करेंगे कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम हम एमसीक्यूज हमारे चैनल पर सोल्व करें, जिससे कि जब आप एग्जाम देने जाओ तो आपका ऐसा लगे कि यार कुछ नया नहीं आ गया, ऐसे बाउंसर नहीं पढ़नी चाहिए। होता ना जब बंदा कोई अगर बिना नेट प्रैक्टिस करे अगर क्रिकेट खेलने चला जाए और वहां बाउंसर पढ़नी स्टार्ट हो तो बंदा कहेगा यार ये तो प्रैक्टिस करी नहीं थी, सिर्फ कवर ड्राइव की और स्वीप मारने की प्रैक्टिस करी थी, यहाँ तो बाउंसर पड़ रही है। ऑस्ट्रेलिया के अंदर वर्ल्ड कप खेलने जाएगी इंडिया, अगर प्रैक्टिस करके नहीं गई तो वहां तो बाउंसर पड़ेंगे ना यार, तो उन बाउंसर की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी हमें। तो उन प्रैक्टिस को, उस प्रैक्टिस को करने के लिए प्रैक्टिस को हम इस चैनल पर ही करवाएंगे, जिससे कि आपका एग्जाम की जो प्रिपरेशन है वो हंड्रेड परसेंट कवर हो जाए, ठीक है। उसके बाद जैसे मैंने बोला कि पेपर फोर हम आज से पेपर फोर की रिवीजन क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं। पेपर फोर के अंदर दो पार्ट है, वैसे तो आपका पेपर एक है, लेकिन यहाँ पे अगर आप डिटेल के अंदर बात करो तो यहाँ पे दो सब्जेक्ट हैं। One is business economics and another is business commercial knowledge. दोनों अलग-अलग सब्जेक्ट हैं, हम दोनों को अलग-अलग सब्जेक्ट की तरह ही पढ़ेंगे, दोनों के अलग-अलग एमसीक्यूज भी करेंगे, दोनों को अलग-अलग रिवाइज भी करेंगे। पेपर फोर आपका हंड्रेड मार्क्स का है और ऑब्जेक्टिव है। साठ नंबर का आएगा business economics, चालीस नंबर का आएगा business कमर्शियल नॉलेज, यानी कि सिक्सटी मार्क्स का आएगा business economics और फोर्टी मार्क्स का आएगा business कमर्शियल नॉलेज। और मैं आपको आज ये बात गारंटी से बोलता हूं कि इस पेपर के अंदर आप अस्सी प्लस मार्क्स, अस्सी से ज्यादा मार्क्स इजीली स्कोर कर सकते हो। अगर आपने रिवाइज अच्छे से कर लिया, प्रैक्टिस बढ़िया से कर लिया, तो यार ये मेरा आपको प्रॉमिस है। देखो मैं तो अपनी तरफ से आपको हंड्रेड परसेंट दूंगा, लेकिन आपको भी अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैंने पढ़ा दिया और आपने सुन लिया, ऐसे नहीं होगा। मेरे पढ़ने के बाद आप, मेरे पढ़ाने के बाद आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे। नोट्स भी ऐसे जिसको फटाफट आप एग्जाम से पहले रिवाइज कर सको। यार कोई भी अगर आपको टीचर बोलता है ना कि आपको नोट्स नहीं बनाने, आपको रिवाइज नहीं करना जाने से पहले, तो मैं इस बात पे बिल्कुल भी एग्री नहीं करता। हो सकता है हर टीचर की अपना एक तरीका होता है, लेकिन मेरा तरीका यह है कि आपके पास एग्जाम से पहले रिवाइज करने के लिए नोट्स हमेशा प्रिपेयर रहने चाहिए। तो जो हम ये बात कर रहे हैं कि भाई गेम चेंजर कैसे है, अब आपको फोर हंड्रेड में से टू हंड्रेड मार्क्स स्कोर करने हैं CA Foundation को कवर क्लियर करने के लिए, यानी कि you have to score fifty percent marks to clear your CA foundation stage. मतलब CA Foundation के स्टेज को, इस स्टेप को क्लियर करने के लिए आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए। और मैं अगर बोलूं कि दो सौ में से अगर अस्सी मार्क्स आउट ऑफ टू हंड्रेड, अगर आप अस्सी मार्क्स economics में से या पेपर फोर में स्कोर कर लेते हो तो वन ट्वेंटी मार्क्स स्कोर करना पेपर वन टू थ्री में कोई बहुत बड़ी टास्क नहीं है। लेकिन किसी भी चीज को अचीव करने के लिए एक प्लानिंग करनी बहुत जरूरी है। तो उस प्लानिंग के लिए भी हम एक अलग वीडियो बनाएंगे। और मुझे लगता है कि जितनी बात हमने अभी करी है, आपका प्लानिंग वाला पार्ट तो यहां पे क्लियर हो जाना चाहिए कि भाई प्लानिंग कैसे करनी है, कि paper four business economics and business commercial knowledge actually इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि वो आपको CA Foundation में पास करवाएगा।
है ना भाई। और अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी राइट नाउ आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, राइट नाउ आपका सिर्फ ऑब्जेक्टिव एक ही होना चाहिए, आपको CA Foundation का एग्जाम क्लियर करके सीए इंटर की पढ़ाई स्टार्ट करनी है। सीए इंटर की, सॉरी मैंने गलती से एंटर बोल दिया, और एंटर तो करना ही है ना इंटर में यार, तो सीए इंटर की पढ़ाई स्टार्ट करनी है। फिर धीरे धीरे आगे चलते चलते चार्टेड अकाउंटेंट बनना है। लेकिन अभी जो स्टेज है वो CA Foundation का है, उस पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। और उस स्टेप को, उस स्टेज को क्लियर करने में आपका पेपर 4 यानी कि business economics और बिजनेस कमर्शियल नॉलेज, जिसको हम प्यार से बीसीके बोलते हैं, वो आपका एक सच्चा दोस्त, best friend, true true friend बन सकता है और आपको उस स्टेज पे क्लियर करा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो मेरा नाम है Sahil Madaan. जो लोग मुझे नहीं जानते मैं उनको बता दूं कि मेरा नाम है Sahil Madan. I am going to teach you paper 4। मैं आपको business economics और बिजनेस कमर्शियल नॉलेज दोनों की रिवीजन कराऊंगा। हमारे let's crack CA Foundation channel पर ही हम जितने आप सोच सकते हो ना उससे काफी ज्यादा एमसीक्यू सोल्व करेंगे, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जब बच्चा पेपर दे रहा हो 20 दिसंबर 2022 को, जब वो पेपर 4 दे रहा हो, तो उसको पेपर में हर एक क्वेश्चन को टिक करते हुए मेरी याद आए कि साहिल सर ने हमें ये सारे क्वेश्चन करवाए थे। यार क्वेश्चन भी नहीं आएंगे ना, वो कॉन्सेप्ट आने बहुत जरूरी है, क्योंकि कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि एग्जाम में क्वेश्चन क्या आएगा, but we can cover each and every concept in our classes. उसको हम कॉन्सेप्ट के जरिए और एमसीक्यूज दोनों के जरिए जब कवर करेंगे ना, तो एक ऐसा बंधन बनेगा, एक ऐसा कोलैबोरेशन हो जाएगी ना कि आपको एग्जाम क्लियर करने से आप खुद भी नहीं रोक पाओगे, आपको मजबूरी हो जाएगी कि यार ये क्वेश्चन मैंने ठीक ही टिक करना है। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ बेसिक बातें हैं। हम कैसे कवर करेंगे आइए पहले ये समझते हैं कि हम कैसे कवर करने वाले हैं, क्या अप्रोच रहेगी हमारी इस पूरे पेपर 4 को कवर करने की। हम दो चीजों पे काम करेंगे मेजरली। फर्स्ट हम काम करेंगे रिवीजन पे। आपको एवरी डे एक क्लास बीसीके की यानी कि बिजनेस कमर्शियल नॉलेज और एक क्लास business economics की, दोनों की आपको मिलेगी। साथ ही साथ आपको जब हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा तो उसके हम एमसीक्यूज करेंगे। एमसीक्यूज के लिए हम लाइव सेशन भी करेंगे। एमसीक्यूज के लिए हम हो सकता है कि कुछ रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपको दें कि जिसमें आप सिर्फ एमसीक्यूज, अपना एमसीक्यूज वाला पार्ट कवर कर सको। और एमसीक्यूज इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आपके एग्जाम में एमसीक्यूज ही पूछे जाएंगे। और जब आप ना प्रैक्टिस कर लोगे ना, मानो आपने एग्जाम से पहले कुछ अराउंड 1000 एमसीक्यू सोल्व कर लिए, तो आपको आदत पड़ जाएगी कि एमसीक्यू सोल्व कैसे करते हैं।
हम कुछ नई नई टेक्निक्स भी यूज करेंगे एमसीक्यू सोल्व करने के लिए। हो सकता है कि हम कुछ हायर क्वेश्चन भी जो आपके एग्जाम में शायद ना आए लेकिन आपके कॉन्सेप्ट को बेटर बनाए, हम वो भी ट्राई करेंगे कवर करने की, जिससे कि आपको ऐसा लगे कि यार जो क्वेश्चन, जो कॉन्सेप्ट एग्जाम में आने वाले हैं मुझे उससे ज्यादा आता है। तो मेरी तरफ से आपको ये प्रॉमिस है that I am going to give my hundred percent, लेकिन आपको भी प्रॉमिस करना पड़ेगा अपने आप से, मुझसे, अपने पेरेंट्स से, जो चाहते हैं कि उनका बेटा या उनकी बेटी उनको सीए बन के दिखाए। तो सबसे पहले पहला स्टेप क्लियर करते हैं, CA Foundation की तरफ बढ़ते हैं। तो और ज्यादा बातें ना करते हुए, मुझे लगता है कि पहली क्लास है हमारी आज रिवीजन की, तो मैंने थोड़ा सा आपको एक ब्रीफ आइडिया दे दिया अपने बारे में, एक ब्रीफ आइडिया दे दिया कि हम कैसे कवर करने वाले हैं, एक ब्रीफ आइडिया आपको मैंने दे दिया कि कैसे पेपर फोर आपकी इस पूरी जर्नी में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और आपको ये बात समझनी पड़ेगी। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारे पहले चैप्टर को, that is introduction to business economics. बहुत बेसिक से स्टार्ट करेंगे और उसके बाद हम चीजों को थोड़ी रफ्तार पकड़ के फटाफट कॉन्सेप्ट को कवर करते हुए तेजी से आगे बढ़ेंगे। तेजी से आगे बढ़ने का मतलब ये नहीं, ये नहीं कि हम कॉन्सेप्ट को मिस कर देंगे। मेरे कहने का मतलब है कि हम एक्स्ट्रा बातें ना करते हुए उतनी ही बात करेंगे जो हमारे एग्जाम के लिए जरूरी है। ठीक है, तो मेरे बारे में अगर आप थोड़ा और जानना चाहते हो तो कुछ बातें यहां भी लिखी हुई हैं। मैं पिछले सात साल से बच्चों को पढ़ा रहा हूं economics, and economics is my favourite subject. मुझे तो economics से बढ़िया सब्जेक्ट कोई भी नहीं लगता। It is it is the most lively, most practical and lovable subject, मेरा तो फेवरेट है भाई। उसके बाद मैं सात साल से पढ़ा रहा हूँ economics, मैंने CA Foundation के लिए और यूपीएससी के बच्चों को, इलेवन ट्वेल्थ में जो बच्चे micro macro Indian economic development statistics पढ़ते हैं, मैंने ये सब बच्चों को पढ़ाया है। सात साल की जर्नी रही है मेरी टीचिंग की अभी तक। एक बात मैंने सीखी है ज़रूर कि बच्चों को टीचर के साथ साथ एक मेंटोर की ज़रूरत है जो उन्हें गाइड करे, हेल्प करे, बड़े भाई की तरह उनके साथ चले। तो मैं क्या, हमारे जितने Educator हैं पूरी अनअकैडमी पे, उन सबका एक बेसिक मोटो यही है कि बच्चों को हम जितना प्रैक्टिकल चीज़ें समझा सकें, जितना हम बच्चों को ये समझा सकें कि भाई कैसे आपने अपने टारगेट को अचीव करना है, यही हमारी ट्राई रहती है कि हर बच्चा हमारे से पढ़ के जिस भी एग्जाम को क्लियर करना चाहता है उस एग्जाम को क्लियर कर सके। तो आइए आज के इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। और चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ आपके दो मिनट और लूंगा। देखो, हम तो आपको फ्री क्लासेस यूट्यूब पे प्रोवाइड कर रहे हैं, लेकिन अगर आप एक बैच, एक यू नो सिस्टमेटिक तरीके से किसी बैच के अंदर पढ़ना चाहते हो तो आप अनअकैडमी की दो तरह की एक मेंबरशिप है, आप जो चाहो दोनों में से खरीद सकते हो। एक आपकी मेंबरशिप है प्लस मेंबरशिप, एक आपकी मेंबरशिप है प्लस मेंबरशिप और एक आपकी मेंबरशिप है आइकॉनिक मेंबरशिप। प्लस मेंबरशिप में आपको live classes, weekly test, structured course और Unlimited Access मिल जाता है। आइकॉनिक के अंदर कुछ चीजें ज्यादा हैं, जैसे कि personal guidance, study planner, test analysis, expert guidance और स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। देखो, अगर आप प्लस लोगे तो आपके सामने दोनों सामने है आपके कि भाई प्लस के अंदर क्या-क्या आपको ऑप्शन मिलेंगे, आइकॉनिक के अंदर आपको क्या-क्या ऑप्शन मिलेंगे। अगर आप प्लस को खरीदना चाहते हो तो आपके सामने कॉस्ट भी लिखी हुई है, नीचे आपको एक कोड दिया गया है SAHILM करके, ये भाई मेरा कोड है अनअकैडमी पे। ये अगर आप चाहे प्लस खरीदो चाहे आप आइकॉनिक खरीदो, ये मेरा कोड है SAHILM। अगर आप ये कोड डालोगे तो आपको अच्छा खासा एक डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो मेरा कोस्ट, मेरा ये कोड डाल के आप परचेज कर सकते हो। चाहे आप प्लस खरीदो चाहे आइकॉनिक खरीदो, आपकी मर्जी है भाई अपनी, जैसे आपको ठीक लगे। अगर आपका काम यूट्यूब से चलता है तो यूट्यूब से चला लो, लेकिन अगर आपको एक स्ट्रक्चर्ड कोर्स चाहिए, कोर्स के साथ साथ आपको टेस्ट भी चाहिए, आपको एक Unlimited Access भी चाहिए, जितने ब-, जितने भी टीचर CA Foundation पे आपको पढ़ा रहे हैं उन सबका आपको एक्सेस चाहिए, उन सबका वो क्लासेस का एक्सेस चाहिए, तो आप डेफिनेटली प्लस खरीद सकते हो। अगर आपको और एक्स्ट्रा चाहिए, एक पर्सनल गाइडेंस भी चाहिए, स्टडी मटेरियल भी चाहिए, एक्सपर्ट की गाइडलाइंस भी चाहिए, टेस्ट का एनालिसिस, स्टडी प्लानर भी चाहिए, तो आप आइकॉनिक वाला हमारा प्लान खरीद सकते हो। आपके सामने दोनों प्लान दिए गए हैं, जो आपको ठीक लगे, जो आपको सूटेबल हो भाई वो खरीद लो। मेरा कोड डाल दोगे SAHILM तो definitely you will get a good discount. और डिस्काउंट तो लाइफ में किसको नहीं चाहिए, हमारे इंडियन में हर कस्टमर को, हर कंज्यूमर को डिस्काउंट चाहिए। तो डिस्काउंट लो, एंजॉय करो। काफ़ी रीजनेबल रेट पे आपको अनअकैडमी प्रोवाइड कर रही है, चाहे आप 2 साल की लो, 1 साल की लो, 6 महीने की लो। तो ये आप देख लेना भाई कौन सी लेनी है आपको। मेरा काम यहाँ पे ये वाला खत्म हो जाता है। अब हम बात करेंगे हमारे चैप्टर की। तो यहां से हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है। हमारे चैप्टर में, चैप्टर का नाम है business economics, चैप्टर का नाम है introduction to business economics, कि business economics क्या होता है। देखो, business economics को अगर मैं डिवाइड कर दूं ना, तो एक तरफ बनेगा business और एक तरफ बनेगा economics. तो हमने अभी तक बहुत सारी इकोनॉमिक थ्योरीज पढ़ी, जैसे कि demand theory, supply theory, consumer behaviour, production theory, ये सब इकोनॉमिक थ्योरीज हैं। जब हम इन इकोनॉमिक थ्योरीज को रियल business प्रैक्टिसेस के साथ मैच कर देते हैं, जब हम इन, इन इकोनॉमिक थ्योरीज को business प्रैक्टिसेस के साथ मैच कर देते हैं, तो हम उसको बोलते हैं business economics. हमने इलेवेंथ के अंदर economics तो पढ़ी है, लेकिन हमने माइक्रो पढ़ा है, मैक्रो पढ़ा है, हमने इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट पढ़ी है, हमने स्टैटिस्टिक्स पढ़ी है, लेकिन हमने business economics नहीं पढ़ी। Business economics का मतलब क्या है? Business economics का मतलब यह है कि हम economics की बात कर रहे हैं business पॉइंट ऑफ व्यू से। देखो, आपने चार्टेड अकाउंटेंट बनना है, आप बड़े-बड़े बिजनेसमैन लोगों के साथ, बड़े-बड़े व्यापारियों के साथ करोड़ों अरबों की बातें करोगे, है ना। आप उनके अकाउंट्स को ऑडिट करोगे, आप उनकी बुक्स को देखोगे, उनके अकाउंट्स को देखोगे, उन्हें क्या प्रॉब्लम आ रही है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स क्या आ रही है, उन्हें क्या-क्या इश्यूज फेस करने पड़ रहे हैं अपनी business की जर्नी में रिलेटेड टू फाइनेंसेस बेसिकली, आप उन सबको देखोगे। तो जो इकोनॉमिक थ्योरीज हैं और जो business प्रैक्टिसेस होती हैं, जब मैं उन दोनों को मैच कर दूं, उन दोनों का कोलैबोरेट कर दूं, तो हम उसको बोलते हैं business economics. तो business economics is connected, so business economics is connected with the application of economics concept and economics to the problem of formulating rational decision making. अब देखो, अगर मैं business प्रैक्टिस की बात करता हूं तो मानो कि आपका कोई भी business है या किसी का भी कोई भी business है, तो business economics के इस चैप्टर को ना समझते हुए, पढ़ते हुए आपने एक बात ध्यान रखनी है, अपने आप को ना एक बिजनेसमैन समझ लो कि आपका बहुत बड़ा business है और हम एक बिजनेसमैन की तरह इस चैप्टर को पढ़ने का ट्राई करेंगे। जब हम कंज्यूमर बिहेवियर पढ़ेंगे ना तो आपको एक कंज्यूमर बन जाना है, जब हम प्रोडक्शन पढ़ेंगे तो आपको एक प्रोड्यूसर बन जाना है, ठीक है। जब मैं बात करूंगा कॉस्ट की तो आपको एक प्रोड्यूसर की तरह, एक फैक्ट्री के ओनर की तरह सोचना है। लेकिन यहां पे आपको introduction to business economics के अंदर आपको एक बहुत बड़े बिजनेसमैन की तरह सोचना है कि आपका बहुत बड़ा business है और आपने business के अंदर, business में बेसिकली हम करते क्या है, देखो decision making is the very important और वेरी की की पॉइंट और की concept in the business. Decision making किसी भी business में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, है ना। और किसी भी business में, किसी भी business के अंदर डिसीजन मेकिंग के लिए जब हम इकोनॉमिक थ्योरीज को यूज करते हैं, हम बोलते हैं business economics. तो आपके सामने डेफिनेशन क्या है कि business economics is concerned with the application of economic concepts and economics to the problems of formulating rational decision making. जब लॉजिकल डिसीजंस को या डिसीजन लेने के लिए business में जब आप इकोनॉमिक थ्योरीज को यूज करते हो तो उसको हम बोलते हैं business economics. बहुत ही बेसिक है यार, अगर आप ध्यान से कभी समझोगे ना, ध्यान से अगर सोचोगे, अब economics आपको कहां कहां देखने को मिलती है, चलो ये सोचो।
Economics हमें हर जगह देखने को मिलती है। चाहे मैं आपको बोलूं, अब आप चाहे मानो कि दिल्ली में रहते हो तो दिल्ली में आपको हर जगह ना गोलगप्पे की रेडियां मिलती है। आप हर मार्केट में जाओगे आपको तीन चार गोलगप्पे वाले भैया मिल जाएंगे जो गोलगप्पे बेच रहे होंगे, और सबके गोलगप्पे अच्छे होते हैं। बहुत रेयर आपको दिखेगा कि गोलगप्पे अच्छे नहीं होंगे। ऐसे अगर मैं मुंबई चला जाऊं तो मुंबई के अंदर मुझे हर एक नुक्कड़ पे, हर एक चौक पे, बीच पे एक चीज जरूर मिलेगी कॉमन। क्या होती है वो एक चीज? सोचो सोचो क्या होती है वो एक चीज? वड़ा पाव की रेड़ी। अब दिल्ली के अंदर आपको हर मार्केट में मोमो जरूर मिलते हैं। ये सब क्या है? ये सब अगर आप सोचोगे ना कभी ध्यान से, ये सब economics है। सोचो कि जो बंदा मोमोज की रेडी लगा रहा है उसके लिए वो मोमोज एक business है, है ना भाई। अब मानो अगर मैं कल मोमोज का काम स्टार्ट करता हूं, मैं मोमोज की रेडी लगाता हूं दस, मैंने कहा भाई मोमोज की दस रेडी लगा दो, business करेंगे, मोमोज बेचेंगे, मस्त business करेंगे। तो वहां पे मैं सिर्फ रेडी नहीं लगाऊंगा, मोमोज के ठेले नहीं लगाऊंगा, मैं ये सोचूंगा कि कहां पर मोमोज के ठेले लगाने हैं और कहां पे मोमोज की दुकान खोलनी है। ऐसी कौन सी मार्केट है जहां पे ठेले चलेंगे और ऐसी कौन सी मार्केट है जहां पर मोमोज की दुकान खोलनी पड़ेगी। तो अगर मैं सोचूंगा कि नॉर्थ दिल्ली के अंदर मोमोज का काम रेडी से, एक ठेले से भी चल जाएगा, लेकिन मैं सोचूं कि साउथ दिल्ली की बात करूं जहां पर लोगों की परचेजिंग पावर काफी ज्यादा है, क्या वहां पर मुझे ठेले लगाने चाहिए? नहीं, वहां मैं एक अच्छी सी दुकान खोलूंगा, है ना। अब ये क्या है, कहां पे ठेले लगाने हैं, कहां पर दुकान खोलनी है मोमोज की, ये सब क्या हो रहा है? ये सब डिसीजन लिए जा रहे हैं कि भाई डिमांड के अकॉर्डिंग, एक लोकेशन के अकॉर्डिंग, एक लोगों की इनकम के अकॉर्डिंग हम डिसीजन मेकिंग करते हैं business के अंदर। और ये सब क्या है? ये सब इकोनॉमिक थ्योरीज हैं। इन्हीं इकोनॉमिक थ्योरीज को जब मैं अपने business के अंदर डिसीजन मेकिंग के अंदर मिक्स करके एक डिसीजन लूंगा अपने business का, उसको हम बोलेंगे business economics. बहुत सिंपल बात है भाई। अब का अब सोचते हैं बहुत बड़े लेवल पे। अब आपने अभी रिसेंट बात है कि फाइव जी लॉन्च किया गया इंडिया के अंदर, फाइव जी लॉन्च किया गया इंडिया के अंदर, या फिर आप इसको छोड़ो, हम पीछे चलते हैं, है ना। मुकेश अंबानी को एक बात समझ आ गई थी, मुकेश भाई को एक बात समझ आ गई थी कि भाई इंडिया में प्राइम मिनिस्टर साहब डिजिटलाइजेशन को प्रमोट कर रहे हैं, डिजिटलाइजेशन को प्रमोट कर रहे हैं, तो डिजिटलाइजेशन की डिमांड बढ़ेगी, लोग ज्यादा फोन खरीदेंगे। जब लोग ज्यादा फोन खरीदेंगे तो इंटरनेट चलाने के लिए क्या चाहिए होगा? इंटरनेट चलाने के लिए अफोर्डेबल इंटरनेट और फास्ट इंटरनेट चाहिए होगा। ये बात मुकेश भाई ने समझ ली और उन्होंने लॉन्च किया जियो। और जैसे ही जियो लॉन्च हुआ, सारे के सारे नेटवर्क, चाहे वो एयरटेल हो, वोडाफोन हो, आइडिया हो, कोई भी हो, सब फेल हो गए, सब फेल हो गए। अब यहां पे हुआ क्या, यहां पे मुकेश भाई ने, मुकेश अंबानी जी ने मार्केट में डिमांड थ्योरी को समझा। डिमांड थ्योरी को समझते हुए उन्होंने ये समझा कि यार इस डिमांड को पूरा करने के लिए सप्लाई भी जरूरी होगी और सप्लाई इतने बड़े स्केल पे करनी पड़ेगी कि मेरे अलावा कोई कर ही नहीं सकता। अब जियो, अगर मैं सोचूं, अगर आपको बोलूं कि कोई नॉर्मल इंसान जियो जैसा कोई business स्टार्ट कर सकता है क्या यार, it is next to impossible, बहुत डिफिकल्ट है ना, बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट चाहिए उसके लिए। हमारे देश के कुछ, कुछ ही लोग, कुछ चुनिंदा लोग ही उतनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और उनमें से मुकेश अंबानी से बढ़िया कोई भी नहीं हो सकता था। तो मुकेश अंबानी ने जियो लॉन्च किया, पूरी मार्केट को कवर कर लिया। तो यहां पे हमें क्या देखने को मिला कि मुकेश अंबानी ने इकोनॉमिक थ्योरी यानी कि डिमांड की थ्योरी को समझते हुए एक नया डिसीजन लिया, नया business स्टार्ट किया और business कितना चल गया ये आप और मैं सब जानते हैं। और उस business से मुकेश अंबानी को फायदा हुआ, लेकिन उसके साथ-साथ हम जैसे लोगों को, जो लोग ऑनलाइन पढ़ाना चाहते थे और जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ना चाहते थे, उन्हें बहुत फायदा हुआ। ओटीटी प्लेटफॉर्म कितना चल गया है ना। अब जब लोगों को पता लगा ओटीटी प्लेट, नेटफ्लिक्स को, अमेजोन को, हॉटस्टार को, कि भाई जब इंटरनेट सस्ता हो गया है तो लोग अब मूवीज अपने फोन की स्क्रीन पे देखेंगे, तो उन्होंने ओटीटी पे ज्यादा प्रोडक्शन करनी स्टार्ट करी, ज्यादा you know C web series launch करना स्टार्ट करी, ज्यादा मूवीज करना स्टार्ट करी। तो ये सब क्या है यार, ये सब business economics ही है। जब हमने economics को business से मैच कर दिया तो वो हो गया business economics. अब मुझे लगता है कि इतने सारे एग्जाम्पल के बाद तो आपको समझ आ गया होगा कि business economics क्या होता है, और अगर कोई क्वेश्चन इससे रिलेटेड एग्जाम में आ जाए तो अब गलत नहीं होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए, हमने अब दो वर्ड की बात करी है, business और economics की। तो पहले समझते हैं कि economics क्या होता है। अब यार economics तो बहुत ही सिंपल चीज है, अगर मैं बात करूं, कुछ लोगों के लिए सिंपल है और कुछ लोगों के लिए डिफिकल्ट है। पढ़ते हैं पहले एक बुकिश लैंग्वेज क्या बोलती है। The term economics owes its origin to the Greek word oikonomia. Greek word oiko, Greek word oikonomia. ठीक है दोस्त, कि economics एक ग्रीक वर्ड से बना है या फिर उत्पन्न हुआ है, और उस वर्ड को बोलते हैं ओइकोनोमिया, और उस वर्ड का मतलब क्या है, हाउस होल्ड। अब यार हाउस होल्ड से मतलब क्या है, अब सोचो ना, हमारे घर के अंदर भी एक economics चल रही है, हमारे घर के अंदर भी economics चल रही है। आपको समझाऊंगा कैसे, अभी सिर्फ सुन लो, एग्जाम्पल दूंगा बढ़िया बढ़िया।
और नाइनटीन्थ सेंचुरी तक economics was known as political economy. अब इस लाइन में ना एक एमसीक्यू बन सकता है कि economics का ओरिजिन ओइकोनोमिया से हुआ, और क्वेश्चन आता है कि ओइकोनोमिया का ओरिजिन कौन सी लैंग्वेज से हुआ था। इजिप्टियन बोल दें, ग्रीक बोल दें, रशियन लैंग्वेज, कुछ भी, कुछ भी आपको दे देंगे, जर्मन लैंग्वेज बोल दें, कुछ भी आपको दे देंगे, आपका आंसर होना चाहिए करेक्ट ग्रीक। तो अब जो है ना यार, पहले आप रटते थे, आपको चीजें थोड़ी सी ना समझनी पड़ेंगी, थोड़ी थोड़ी याद भी करनी पड़ेगी। नेक्स्ट लाइन पढ़ते हैं, द बुक नेम। अब देखो नाइनटीन सेंचुरी तक तो economics was known as political economy, मतलब economics एक अलग सब्जेक्ट नहीं था, पॉलिटिक्स के अंदर ही इकोनॉमी को पॉलिटिकल इकोनॉमी पढ़ा जाता था कि भाई पॉलिटिकल इकोनॉमी समझ लिया। अभी भी पॉलिटिकल इकोनॉमी के बारे में हम पढ़ते हैं, लेकिन तब तक नाइनटीन सेंचुरी तक इकोनॉमी एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट नहीं था, जिसको हम आज एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट पढ़ते हैं अपने सीबीएसई लेवल पे, School level पे, अपने सीए वाले लेवल पर और कॉलेज लेवल पर, कॉलेज के बाद हायर एजुकेशन के लेवल पर, चाहे आप मास्टर्स करो, पीएचडी करो, now economics is a individual subject. ठीक है दोस्त। तो लेकिन एक बुक आती है, बुक का नाम क्या है? An inquiry into the nature and cause of wealth of nations. 1776 के अंदर ये बुक आती है। बुक को छोटे फॉर्म में बोला जाए तो नाम है द वेल्थ ऑफ नेशंस। छोटे फॉर्म में है द वेल्थ ऑफ नेशंस, ये छोटा फॉर्म हो गया। छोटा नाम याद रखना बहुत जरूरी है। हो सकता है कि आपको इस बुक का पूरा नाम देके पूछ लिया जाए कि भाई इसको एब्रीवेट करो, तो एब्रीवेट क्या है? The wealth of nations. And that book, that book is considered as the first modern work of economics. यानी कि एक economics की या इकोनॉमी की एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट के अंदर मॉडर्न economics की स्टार्ट हम यहां से करते हैं, और इसका श्रेय जाता है मिस्टर एडम स्मिथ को। इसका श्रेय जाता है एडम स्मिथ को, यानी कि इस बुक को एडम स्मिथ जी ने लिखा था। और एडम स्मिथ एक इकोनॉमिस्ट है, and he is also known as the father of economics, और we can say father of modern economics, हम इसको दोनों बोल सकते हैं। ठीक है, तो Adam Smith is also known as the father of economics. तो अब क्वेश्चन आया कि यार दुनिया में तो हजारों इकोनॉमिस्ट हुए हैं, क्या हमें सारे इकोनॉमिस्ट के बारे में जानना जरूरी है? क्या हमने सारे economics के बारे में याद रखना जरूरी है? नहीं, इसका आंसर है नो। लेकिन क्या हमने एडम स्मिथ को याद रखना जरूरी है? बिल्कुल जरूरी है। जैसे मैंने आपको बोला कि father of economics is Adam Smith, तो आप लोगों के लिए मेरा क्वेश्चन ये है कि आपने अब ये पढ़ना है कि who is the father of micro economics and who is the father of macro economics. ये मेरा आपके लिए आज का क्वेश्चन है। देखो मैं ऐसा क्वेश्चन आपको हर Class में दूंगा, जरूर दूंगा, जिससे कि आपको भी ऐसा ना लगे कि सिर्फ पढ़ने आया और काम हो गया। थोड़ा काम आपको भी मिलना चाहिए। 90%, 95% काम तो मैं कर दूंगा, लेकिन कुछ काम आपको भी करना पड़ेगा और मुझे प्रॉमिस भी करना है कि आप वो काम करोगे तभी आपका एग्जाम क्लियर होगा। ठीक है, तो अब पढ़ते हैं कि economics क्या होता है। तो बेसिक पढ़ लिया ना यार, ये तो economics का मतलब नहीं है, तो बेसिक है। तो economics is the study of how we work together to transform the scarce resources into goods and services to satisfy our wants. हमने माइक्रो economics के अंदर एक economics की डेफिनेशन पढ़ी थी। डेफिनेशन हमें क्या बोलती है मैं आपको ये समझा देता हूं। डेफिनेशन आपके सामने है। Economics क्या है? Economics एक स्टडी है कि कैसे हम अवेलेबल रिसोर्सेज से अपनी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं। This is the economics. Economics इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। और अगर आप देखोगे ना अपने आसपास, तो आपको हर जगह इस economics का सो इस economics का लॉजिक नजर आएगा। अब स्कैरसिटी क्या होती है, economics का मतलब क्या है? अब economics लिखा गया है, economics is the study that how we work together to transform the scarce resources into goods and services to satisfy our wants और our needs. अब देखो यार, मैं आपकी और अपनी बात करता हूं, हम दोनों एक ह्यूमन बीइंग हैं। हमारी जो इच्छाएं हैं, जो हमारी वांट्स हैं, जो हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं, आर वांट्स आर अनलिमिटेड। जैसे अभी मैं चाहता हूं कि यार मैं स्विफ्ट डिजायर खरीद लूं नए वाली, ये मेरी रिक्वायरमेंट है, मेरी इच्छा है, मेरी वांट्स है। ठीक है, तो मैं कुछ टाइम काम करके पैसे इकट्ठे करके मानो डिजायर खरीद लेता हूं। एक साल डेढ़ साल मैं अपनी गाड़ी चलाऊंगा, उसके बाद मुझे एक एसयूवी दिखेगी, फिर मेरा मन करेगा कि यार अब मुझे थार खरीदनी है, है ना। लेकिन जब मैंने डिजायर ली तो मुझे लगा मेरी वांट्स फुलफिल हो गई, लेकिन अब मुझे थार खरीदनी है, तो अब मैं कुछ टाइम और मेहनत करूंगा और थार खरीदूंगा। अब मैं थार खरीद लूंगा, अब थार चलाऊंगा पांच छह महीने एक साल, फिर मन करेगा कि यार अब बीएमडब्ल्यू खरीदनी है, फिर मैं बीएमडब्ल्यू खरीदूंगा। तो ऐसे चलते चलते ना, as a human being our wants are unlimited, but the availability of resources is limited. देखो इसका एग्जांपल एक प्रैक्टिकल समझते हैं। मानो मेरी मंथली इनकम है पचास हजार रुपए, मानो मेरी मंथली इनकम है पचास हजार रुपए और मुझे एक लैपटॉप खरीदना है और मुझे एक आईफोन खरीदना है। आईफोन का प्राइस है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, लैपटॉप जो मैं खरीदना चाहता हूं उसका प्राइस है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, और मेरे पास कितने हैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। तो यहां पे तो भाई एकदम जैसे कहते हैं ना दिल्ली वाली लैंग्वेज में कि ये तो एकदम प्रॉब्लम हो गई यार, एकदम भसड़ हो गई, ऐसे बोलते हैं ना बच्चे कि ये तो भसड़ हो गई कि अब क्या किया जाए। अब करना क्या है ना, हमें यहां पे कॉन्सेप्ट समझना है कि हमारे पास जो मेरे पास रिसोर्सेज है, that is I have fifty thousand rupees but I want to buy, but I want to purchase और I want to get one iPhone and one laptop, जो दिन दोनों की कीमत पचास हजार पचास हजार इंडिविजुअल कॉस्ट है, दोनों की मिला के है एक लाख, और मेरे पास पैसे कितने हैं पचास हजार रुपए। तो यहां पे मैं आपको यह समझाना चाह रहा हूं कि जो मेरे फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं मेरे पास वो लिमिटेड है, लेकिन यहां पर मुझे फोन और लैपटॉप में से दोनों में से कोई एक चीज को चूज करना पड़ेगा। तो मैंने लैपटॉप को कैंसिल कर दिया और मैंने चूज किया कि यार इन पचास हजार से मैं आईफोन खरीदूंगा और लैपटॉप को साइड करो, इसको देखेंगे चार महीने के बाद। तो यहां पे क्या पॉइंट समझ आया कि economics के अंदर हमें हमारे जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, जैसे मेरे पास पचास हजार रुपए रिसोर्सेज अवेलेबल थे, उन रिसोर्सेज को यूज करते हुए मुझे कैसे अपने वांट्स को, कैसे अपनी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना है, इसके आसपास economics के सारे कॉन्सेप्ट काम करते हैं, चाहे वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो, चाहे वो डिमांड हो, चाहे वो सप्लाई हो, चाहे वो प्रोडक्शन की थ्योरी हो, चाहे वो किसी भी चीज की थ्योरी हो। इस कॉन्सेप्ट के पास स्कैरसिटी ऑफ रिसोर्सेज के कॉन्सेप्ट के आसपास ही हमें मार्केट में प्राइस की फ्लक्चुएशन, डिमांड की फ्लक्चुएशन, सप्लाई की फ्लक्चुएशन देखने को मिलती है। ठीक है ना दोस्त। अब ये कुछ फंडामेंटल पॉइंट्स हैं economics से कि economics के अंदर हम ये समझते हैं कि भाई हमारे पास जो अब बिल्कुल बेसिक समझ लो, जो बिल्कुल बेसिक क्या वो समझ लो कि हमारे पास रिसोर्सेज लिमिटेड हैं बट हमारी वांट्स और रिक्वायरमेंट्स अनलिमिटेड है। तो लिमिटेड रिसोर्सेज को यूज करते हुए हम कैसे अपनी रिक्वायरमेंट्स को, वांट्स को फुलफिल करेंगे, यही economics है। बहुत सिंपल सी बात है। ठीक है दोस्त, आगे बढ़े तो आगे आपके पास एक और एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल क्या है, मानो कि आप, इट इज योर बर्थडे और आपकी मम्मी जी ने, प्यारी मम्मी जी ने आपको एक हजार रुपए दिए कि ले बेटा एक हजार रुपए, ये तेरा बर्थडे गिफ्ट है। बर्थडे गिफ्ट हजार, देखो बर्थडे गिफ्ट तो ऑलरेडी मिल चुका है जो मिलना था, लेकिन ये हजार रुपए एक्स्ट्रा दिए गए हैं बर्थडे गिफ्ट कि ले बेटा ये तेरे पास हजार रुपए मैं तेरे को दे रही हूँ, जो तूने इसका करना है कर, मैं तेरे से नहीं पूछूंगी। वैसे तो किसी और दिन अगर दिए होते मम्मी ने हजार रुपए तो कान खींच के पूछती कि हजार रुपए का क्या किया है, लेकिन यहां नहीं पूछे क्योंकि यहां पे बर्थडे है। तो अब आपके पास ऑप्शंस हैं और मैंने आपको चार ऑप्शन दिए हैं। ऑप्शन 1, option 2, option 3 and option 4। लेकिन यहां पे आपको एक बात समझनी है कि आपके पास रिसोर्सेज, आपका रिसोर्सेज क्या है, एक हजार रुपए, thousand rupees, that is limited. अब आपको मैंने हजार रुपए दिए तो वो लिमिटेड हो गए ना यार, कि you have thousand rupees, so you have a limited amount of money, you have a limited resource, और आपको हजार रुपए के अंदर अंदर ही सारा खर्चा करना है। यहां पर मैं ये एज्यूम कर रहा हूं कि आपके पास और पैसे नहीं है। यही आपको बताएगा कि economics क्या होती है और स्कारसिटी ऑफ रिसोर्सेज का मतलब क्या है। अब आपके पास ऑप्शन 1 क्या है कि या तो आप पूरी की पूरी पार्टी अपने दोस्तों को दे दो कि चलो बेटा हजार रुपए मिले हैं, आओ मैकडी चलेंगे, मैकडोनल्ड चलेंगे, डोमिनोज चलेंगे, पिज्जा हट चलेंगे, मस्त खाएंगे पिएंगे ऐश करेंगे, हजार रुपए लुटा के आएंगे, मम्मी ने बर्थडे गिफ्ट दिया। अब यार इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे को अगर हजार रुपए देंगे तो वो सेव क्यों करेगा, उसे कौन सा एफडी करनी है हजार रुपए की, या फिर सिप में म्यूचुअल फंड खरीदने हैं, या फिर इंडेक्स फंड खरीदने हैं। समझ आई ये पॉइंट? ये बातें भी करेंगे हम, टेंशन मत लो। मैं आपके लिए छोटी-छोटी वीडियो भी लेके आऊंगा जो आपके सब्जेक्ट के साथ-साथ आपकी बेसिक फाइनेंशियल नॉलेज को भी स्ट्रॉन्ग करेगी। ठीक है, चलो दोबारा अपने पॉइंट पे आते हैं। सेकंड ऑप्शन क्या है, या तो आप अपने लिए हजार रुपए का कोई शर्ट और जीन्स खरीद लो। होते हैं ऐसे बच्चे यार जो कहते हैं नहीं हजार रुपए मेरे को मिले मैं खर्च करूंगा अपने ऊपर, अपने को स्मार्ट दिखने का, अपने को कॉलेज जाना है, ट्वेल्थ पूरी हो गई है, अपने को सीए की कोचिंग में जाना है, अपने को कॉलेज जाना है बीकॉम करने के लिए। अब यार ऑनलाइन एजुकेशन का बड़ा फायदा है, जैसे पहले बच-, पहले ऑनलाइन एजुकेशन नहीं थी तो बच्चों को सीए की कोचिंग लेने जाना पड़ता था, तो कॉलेज छोड़ना पड़ता था। अब क्या फायदा है ना, अब क्या है, आप रेगुलर कॉलेज भी कर सकते हो और ऑनलाइन सीए की पढ़ाई भी कर सकते हो। हमारे टाइम पे प्रिविलेज नहीं थी यार, हमारे टाइम पे प्रिविलेज थी नहीं। हमारे टाइम पे तो वही ट्रेडिशनल तरीका था, जाओ क्लास लो, पढ़ो लिखो और पूरे दिन आके थक जाओ घर पे और फिर टाइम ही नहीं है पढ़ने का। लेकिन आपके पास ये प्रिविलेज है कि आप रेगुलर कॉलेज जा सकते हो, आप रेगुलर ऑनलाइन क्लासेस से पढ़ाई भी कर सकते हो। तो या तो आप बोलोगे कि भाई मुझे कॉलेज जाना है ट्वेल्थ के बाद, अब कॉलेज में यार सुंदर सुंदर लड़कियां भी तो आएंगी, उन्हें भी तो इंप्रेस करना है, है ना भाई। तो उनको इंप्रेस करने के लिए बढ़िया सी शर्ट और बढ़िया सी जीन्स खरीद लो। थर्ड पॉइंट, या तो you can go for a movie and in a restaurant of your choice. अब मूवी देखने रेस्टोरेंट पे आप अकेले तो जाओगे नहीं, लेके जाओगे ना समवन स्पेशल को अपने। अब यार ट्वेल्थ के बच्चे हैं, आजकल के ट्वेल्थ के बच्चों के पास समवन स्पेशल होता है। अब मैं ये नहीं बोलूंगा कि बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की बात कर रहा हूं मैं, देखो मैंने बोल तो दिया, लेकिन फिर भी एक समवन स्पेशल तो होता ही है, ठीक है। बता देना कमेंट बॉक्स में किसका समवन स्पेशल है और किसका समवन स्पेशल नहीं है। लेकिन जो मैंने पहले क्वेश्चन पूछा उसका आंसर देना कि who is the father of micro economics and macro economics, दोनों अलग-अलग हैं, ध्यान से आंसर देना, ठीक है। चौथा पॉइंट क्या है, कि आप अपने लिए एक बुक को परचेज कर लो और बाकी मनी को सेव कर लो। यार ऐसे बच्चे भी होते हैं ना जो एकदम एकदम पढ़ाकू पढ़े लिखे बच्चे होते हैं, बट कॉमर्स के बच्चे कम मिलते हैं। कॉमर्स के बच्चों तो एकदम जुगाड़ू, एकदम फन लविंग होते हैं। कॉमर्स के बच्चे पढ़ भी लेगा, कॉमर्स का बच्चा सीए भी कर लेगा, कॉमर्स का बच्चा एच भी कर लेगा। पहले की तरह नहीं है बच्चे कॉमर्स के, अब पहले की तरह बच्चे नहीं है सीए के कि सिर्फ पढ़े जा रहे हैं। अब तो बच्चा पार्टी भी करता है, अब तो बच्चा क्लब भी जाता है। लेकिन अब सिर्फ साठ दिन है, अब कहीं नहीं जाना, अब पढ़ लेना बैठ के। तो बेसिक पॉइंट यह है कि हजार रुपए के अंदर ना आपको चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन चूज करना है, यानी कि आपको एक डिसीजन बनाना है कि आपके पास जो हजार रुपए हैं आप उनको कैसे यूज करोगे। इसका मतलब क्या है, आपके पास जो टोटल रिसोर्सेज हैं आप अपनी रिक्वायरमेंट को उन रिसोर्सेज को यूज करके कैसे फुलफिल करोगे, यही है economics. अगर इलेवन ट्वेल्थ के अंदर नहीं समझी है तो अब समझ लो कि economics क्या है। जैसे मुझे गोवा जाना है, जैसे मुझे गोवा जाना है, मेरे पास तीन शर्ट हैं और मुझे जाना चार दिन के लिए है। अब मेरे पास रिसोर्सेज क्या है, तीन शर्ट, और मेरी रिक्वायरमेंट क्या है, गोवा के अंदर चार दिन स्पेंड करना। अब जाना किसके साथ है तुम्हें क्या बताऊं, हमारे भी समन स्पेशल नहीं हो सकते क्या? सबके होते हैं, होने भी चाहिए यार, एक ही लाइफ है, ऐश भी करनी जरूरी है, मौज भी करनी जरूरी है। तो हम अब तीन शर्ट मेरे पास है, रुकना है चार दिन, अब मैं मैनेज कैसे करूंगा? अब पैसे नहीं है नई शर्ट खरीदने के लिए, सारे पैसे फ्लाइट टिकट में, बुकिंग में खर्च हो गए। अब मैंने सोचा कि यार एक दिन जाके शर्ट को धो लेंगे, एक दिन जाके शर्ट को धो लूंगा, एक शर्ट पहनूंगा, एक शर्ट धुलवा लूंगा, धो लूंगा, कुछ भी कर लूंगा। तो यहां मैंने क्या किया, यहां मैंने रिसोर्सेज को माइंड में रखते हुए अपनी रिक्वायरमेंट को फुलफिल किया। भाई यही है economics. इसको जब हम ब्रॉड लेवल पे पढ़ोगे ना, तो ब्रॉड लेवल पे कैसे पढ़ते हो कि हमारे पास, जैसे आप पेट्रोलियम की बात करो, क्रूड ऑयल की बात करो, गैसेस की बात करो, लैंड की बात करो, मैं लैंड की बात करता हूं। अब मानो कि मेरे पास हजार स्क्वायर मीटर का एक लैंड है और मुझे एक फैक्ट्री लगानी है। अब मुझे पता है कि जितनी भी मुझे प्रोडक्शन करनी है, मेरा जो प्रोडक्शन यूनिट यानी कि मेरी फैक्ट्री लगेगी वो हजार स्क्वायर यूनिट के अंदर ही लग सकती है, हजार स्क्वायर के अंदर ही लग सकती है। मैं उससे थाउजेंड स्क्वायर से बाहर नहीं जा सकता। जैसे ही बाहर जाऊंगा, किसी और की प्रॉपर्टी पर अपनी दीवार बनाऊंगा, तो मेरा वो आके पहले मुझे मारेगा अलग और दीवार अलग तोड़ेगा, तो नुकसान है यार, दीवार भी टूटेगी और फिर सर्फ जो फटेगा, अब लड़ाइयां हो जाती है ना यार प्रॉपर्टी के चक्कर में, तो खर्चा भी करना पड़ेगा फिर। तो इससे बढ़िया क्या है कि जो रिसोर्सेज अपने पास हैं उसी से ही आप अपनी दीवार खड़ी कर लो और वहीं पे अपनी फैक्ट्री में सामान बनाओ, सामान बेचो और पैसा कमाओ, क्योंकि पैसा कमाना बहुत जरूरी है जिंदगी में। जिंदगी में फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस होना बहुत जरूरी है। तो ठीक है, मुझे लगता है कि अभी तक economics क्या है कि आपको समझ आ गई होगी। ठीक है, आगे बढ़े। अब हमने कुछ फंडामेंटल फैक्ट ऑफ economics समझने हैं। पहला फंडामेंटल फैक्ट हमारा क्या होगा?
That human wants for goods and services are unlimited. Second क्या होगा? Resources to produce goods and services are limited. Third क्या होगा? Wants being unlimited and our resources being limited, we cannot satisfy all our wants. भाई ये out नहीं है, this is not out, this is our wants, O U R, our wants, ठीक है। तो फंडामेंटल फैक्ट ऑफ economics क्या बोलती है कि ह्यूमन के जो, ये तो देखो ऐसा हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पहले कि हमारे जो as a human being our wants for goods and services are unlimited. जैसे कि अब आप जब चार्टेड अकाउंटेंट बन जाओगे ना, जैसे ही आप बनने वाले होगे एक साल पहले, डेढ़ साल पहले, आपको लगेगा जैसे ही चार्टेड अकाउंटेंट बन जाऊंगा ना यार, एक बढ़िया सी कंपनी में जैसे ही नौकरी लग जाएगी एक गाड़ी खरीदूंगा। और आप में से बहुत लोग हाँ भी कर दोगे कि हाँ सर ये बात तो सही कही आपने। तो उसके बाद गाड़ी खरीद लोगे, ऐसा लगेगा कि ये इच्छा पूरी हो जाए बस मजा आ जाएगा। लेकिन नहीं, जैसे ही गाड़ी खरीदोगे फिर आपका मन करेगा यार एक फ्लैट खरीदना है और काम करना है। फिर क्या होगा, मतलब रिक्वायर, आप वांट्स देखो ना, रिक्वायरमेंट देखो, इच्छाएं देखो, इच्छाएं अनलिमिटेड है। जैसे किसी को ट्रैवल करना पसंद है तो कोई पहले ट्रैवल करने जाएगा मसूरी, फिर जाएगा ऋषिकेश, फिर जाएगा मनाली। मजा आ रहा है, ऐसा नहीं कि मजा नहीं आ रहा, मजा आ रहा है, लेकिन फिर भी इच्छाएं खत्म नहीं हो रही। फिर आप क्या इच्छा करोगे, फिर आप बोलोगे कि यार एक काम करते हैं, एक इंटरनेशनल ट्रिप मारते हैं। तो आसपास ढूंढोगे कि दुबई चलते हैं, दुबई एवरेज बजट में हो जाएगा। अब यार आप चार्टेड अकाउंटेंट हो यार, पैसे की तो कमी नहीं होने वाली है, पैसा ही पैसा होगा भाई के पास, है ना, बहन के पास भी होगा यार, बुरा मत, बुरा नहीं मानना, बुरा नहीं मानना, मेरा मतलब दोनों से है, है ना। तो पैसा ही पैसा होगा दोनों के पास। तो अब फिर आप दुबई जाओगे, दुबई जाके मजा आएगा, फिर और मजा चाहिए, फिर आप यूरोप जाओगे, फिर आप अमेरिका जाओगे, लंदन जाओगे, फिर आप स्विट्जरलैंड जाओगे। स्विट्जरलैंड भी लंदन यूरोप में है, मुझे पता है, अनपढ़ नहीं हूं मैं, पता है मुझे। लेकिन फिर आप एग्जोटिक ट्रैवल करना स्टार्ट करोगे, फिर आप लग्जरी ट्रैवल करना स्टार्ट करोगे। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि ह्यूमन वांट्स की, ह्यूमन की जो वांट्स है, हमारे इंसानों की जो इच्छाएं हैं वो अनलिमिटेड है, लेकिन उन इच्छाओं को पूरा करने के लिए जो हमारी रिक्वायर, जो हमारी रिसोर्सेज हैं, that those resources are limited. So let's talk about the real problem in the economy. Let's talk about the ground water. Ground water की जो रिक्वायरमेंट हमें किस किस चीज के लिए हो सकती है? फ्रेश वाटर पीने के लिए घर में, एग्रीकल्चर के लिए, आ, कुछ फैक्ट्रीज के अंदर हम पानी को यूज करते हैं, फ्रेश वाटर को यूज करते हैं। ये सब क्या हमारे रिक्वायरमेंट्स हैं। अब अगर मैं इन रिक्वायरमेंट की बात करूं तो ये रिक्वायरमेंट तो हमारे अनलिमिटेड है, लेकिन जो ग्राउंड वाटर है वो लिमिटेड है, ग्राउंड वाटर लिमिटेड नहीं है। So there are various kind of natural resources, some are limited and some are unlimited. जैसे मैं फॉरेस्ट की बात करूं, फॉरेस्ट लिमिटेड है। जैसे कि पहले समझते थे कि इतना सारे फॉरेस्ट हैं, इतना फॉरेस्ट है, इतना फ्रेश वाटर है। देखो fresh water is the emerging problem almost in every country. Her country fresh water की प्रॉब्लम से, वाटर पोल्यूशन से जूझ रही है। लेकिन एक टाइम पे क्या लगता था कि पानी, पानी की तो कमी हो ही नहीं सकती, पानी की तो कमी हो ही नहीं सकती ना, कि पानी क्यों कम हो सकता है। लेकिन एक दिन, लेकिन एक दिन एक डेढ़ शाना आता है और वो समझ जाता है कि जिस तरीके से हम पानी को यूज कर रहे हैं ना, एक दिन पानी की कमी होने वाली है। पीने के पानी की बात कर रहा हूं मैं, पीने के पानी की कमी होने वाली है। वो क्या करता है, वो एक प्लास्टिक की बोतल में पानी भरता है, जो पानी मैं पी रहा हूं वही पानी, वही पानी भरता है और उसको दस दस रुपए का बेचना चालू कर देता है। एक दिन एक डेढ़ शाना आता है और उसी पानी को बोतल में डालता है और उसको बेचना चालू कर देता है। क्या बोल के, किसी ब्रांड का नाम ले लूं मैं, रहने देते हैं यार, मिनरल वाटर, मिनरल वाटर कोई ब्रांड थोड़ी हुआ, तो मिनरल वाटर बेचना चालू करता है और हम भी बड़े खुश होके खरीद लेते हैं। ये नहीं पता पानी कहां से आ रहा है। और कुछ टाइम पहले एक रिपोर्ट के अंदर यह बताया गया था कि 70 टू 80% मिनरल वाटर जो हम बोतल का पीते हैं वो टैप वाटर होता है, नॉर्मल पानी भरते हैं टैप से, टूटियों से, कोई फ्रेश वाटर नहीं होता, वो कोई आरओ का पानी नहीं होता। उससे साफ पानी तो हमारे घर में आरओ से हमें मिल जाता है। लेकिन अब धीरे धीरे क्या हुआ, धीरे धीरे फ्रेश वाटर, वाटर पोल्यूट होना स्टार्ट हुआ। जैसे जैसे रिवर्स ग्राउंड वाटर पोल्यूट होना स्टार्ट हुई, वैसे वैसे फ्रेश वाटर की जो रिक्वायरमेंट थी, जो फ्रेश वाटर की डिमांड थी, वो इंक्रीज हुई, क्योंकि उनकी, क्योंकि जो रिसोर्सेज है फ्रेश वाटर के वो कम होना स्टार्ट हो गए ना, सप्लाई कम हो गई फ्रेश वाटर की। जब सप्लाई कम होगी तो अपने आप अगर डिमांड कांस्टेंट है तो डिमांड बढ़ जाएगी, सिंपल बात है ना यार। तो जैसे ही सप्लाई कम हुई और डिमांड तब भी ज्यादा है, तब इनडायरेक्टली क्या देखने को मिलेगा, इनडायरेक्टली जो पानी 10 रुपए का था वो 20 रुपए का हो गया। अब कुछ तो पानी 30 रुपए के भी आते हैं एक बोतल, कुछ तो 100 रुपए के भी आते हैं, और हमारे विराट कोहली साहब तो कुछ पानी उनका कुछ हजारों रुपए की पानी बोतल पानी पीते हैं, वो कुछ ब्लैक वाटर पीते हैं, विराट कोहली पीते हैं, कुछ सेलिब्रिटीज पीते हैं। अब वो क्यों पीते हैं वो अलग बात है, वो छोड़ो। मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूं कि स्कैरसिटी ऑफ रिसोर्सेज का मतलब क्या है। ये क्यों economics है ना, ये, ये economics है। तो ये बात भी बहुत क्लियर है कि resources are limited are but our wants are unlimited. तो we have to understand this thing. Practical example से समझाने का तरीका ये होता है, क्यों जरूरी है कि आपको कॉन्सेप्ट यहां पर यहां घुस जाए, और इसके साथ साथ ना हर क्लास के साथ साथ एक बात यहां पे और घुसा लेना कि मुझे CA Foundation के एग्जाम के business economics और बिजनेस कमर्शियल नॉलेज के पेपर नंबर फोर में 90 मार्क्स स्कोर करने हैं। उठते बैठते खाते पीते एक ही बात सोचनी है, CA Foundation क्लियर करना, और CA Foundation मुझे पेपर फोर यानी कि business economics और बिजनेस कमर्शियल नॉलेज ही क्लियर करवाएगा। ठीक है भाई, तो आगे बढ़े, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब study of economics will enable us to, कि स्टडी ऑफ economics हमें क्या बताते हैं। हमने पढ़ा ना कि स्टडी ऑफ economics हमें क्या पता लगता है कि हमारी रिक्वायरमेंट्स अनलिमिटेड है, हमारी वांट्स अनलिमिटेड है, बट हमारी रिसोर्सेज लिमिटेड है। बाकी चीजें पढ़ते हैं और पढ़ने में क्या मिलता है, आप भी साथ साथ ना इन पॉइंट्स को पढ़ते जाना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपके आईसीएआई के मटेरियल से ही लिए हैं, क्योंकि इनसे ही आपका एग्जाम बनेगा, इसके बाहर नहीं बनता। आईसीएआई के अगर सारे कॉन्सेप्ट हमने पढ़ लिए तो उसके बाहर से एग्जाम नहीं बनता। चालू करें, चलो। To develop an analytical approach that helps us in understanding and analysis of analyzing a wide range of economic issues. क्या क्या इकोनॉमिक इशू हो सकते हैं भाई? इकोनॉमिक इशू कौन कौन से हो सकते हैं भाई? ये देखो जरा, इकोनॉमिक इश्यूज कौन कौन से हो सकते हैं भाई, जैसे कि पॉवर्टी, और दूसरा इन्फ्लेशन, और कौन सा हो सकता है भाई? अनएम्प्लॉयमेंट, और कौन सा हो सकता है भाई? रिसेशन। रिसेशन हो सकता है। ये चार मानो हमने पढ़े कि पॉवर्टी, इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट, रिसेशन, ये सब क्या है? These are economic issues. और इन इकोनॉमिक, इकोनॉमिक इश्यूज को रिजोल्व करने के लिए हमें economics की, इकोनॉमिक सिस्टम्स की स्टडी करनी पड़ती है। तो आपको ये तीन पॉइंट ये बता रहे हैं कि आपको economics की स्टडी करने से क्या-क्या फायदा होगा। फर्स्ट, आप इकोनॉमिक इश्यूज को एनालाइज करके उनको सॉल्व कर सकते हो। किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको उससे पहले उसको अंडरस्टैंड करना बहुत जरूरी है। तो economics की स्टडी करना इसलिए जरूरी है क्योंकि आप इकोनॉमिक इश्यूज को अंडरस्टैंड कर सकोगे और अंडरस्टैंड करने के बाद हम उसको सॉल्व करेंगे। सेकंड पॉइंट क्या है? It also provide us, uh, it also provide us with a number of models and frameworks that can be applied in different situations such as inflation, depression, etcetera. अब इन्फ्लेशन को सॉल्व करने के हमारे पास रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है। डिप्रेशन को सॉल्व करने के लिए हमारे पास फाइनेंशियल बॉडीज हैं, फाइनेंशियल रेगुलेटरी बॉडी जैसे कि आरबीआई, सेबी, है ना, ऐसी अलग-अलग बॉडीज हैं। इन बॉडीज के बारे में भी आगे चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहां पर Economics की स्टडी के बाद आपको यह पता लगता है कि अगर कोई प्रॉब्लम, अगर कोई प्रॉब्लम इकोनॉमी के अंदर अराइज हो रही है, चाहे वो इन्फ्लेशन हो, चाहे वो डिप्रेशन हो, चाहे वो पॉवर्टी हो, चाहे वो इन्फ्लेशन हो, economics हमें अलग-अलग मॉडल्स प्रोवाइड करती है, अलग-अलग फ्रेमवर्क्स प्रोवाइड करती है। पिछले एक्सपीरियंस से जो हमने फ्रेमवर्क्स बनाए हैं, मॉडल्स बनाए हैं, उनको हेल्प करके हम करंट की प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूं, अगर मार्केट में बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन है तो आरबीआई मनी सप्लाई को कम कर देता है। अब आरबीआई, जब आरबीआई स्टार्ट हुआ तो आरबीआई को यह नहीं पता था कि इससे इन्फ्लेशन सोल्व हो सकता है, लेकिन विद टाइम economics को समझने के बाद, economics की स्टडी करने के बाद आरबीआई को यह समझ आया कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का यह तरीका है। डिप्रेशन, डिप्रेशन होगा तो क्या करेगा आरबीआई? मनी सप्लाई को इंक्रीज कर देगा। या रिसेशन होगा तो आरबीआई क्या करेगा? मनी सप्लाई को इंक्रीज कर देगा, जिससे कि मार्केट में मनी सप्लाई बढ़ेगी, मार्केट में मनी सप्लाई के साथ साथ एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी तो पॉवर्टी कम होगी। ठीक है, ये सब कैसे हो रहा है? ये सब economics की स्टडी करके हमें समझ आ रहा है। तो ये तीनों पॉइंट आप एक बार पढ़ो। लास्ट पॉइंट बात करता है डिसीजन मेकिंग की, economics की। अब देखो हम पढ़ रहे हैं business economics. Decision making business economics के अंदर या किसी business के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। अगर मैं बात करूं कि अगर आपके डिसीजन मेकिंग पावर अच्छी नहीं है तो आप एक अच्छे बिजनेसमैन नहीं बन सकते। अगर आपकी डिसीजन मेकिंग पावर अच्छी नहीं है तो आप एक अच्छे ब्यूरोक्रेट नहीं बन सकते। अगर आपके डिसीजन मेकिंग पावर अच्छी नहीं है तो आप एक अच्छे पॉलिटिशियन, आप एक अच्छे वर्कर, एक आप अच्छे लेबर, एक आप अच्छे एम्प्लॉय नहीं बन सकते, आप अच्छे मैनेजर, अच्छे सीईओ नहीं बन सकते। डिसीजन मेकिंग का मतलब क्या है कि आपके अंदर गट्स होने चाहिए, आपके अंदर हिम्मत होनी चाहिए डिसीजन लेने की। ये सब बातें सुनने बड़ी अच्छी लगती हैं, लेकिन सिर्फ हिम्मत से काम नहीं चलता, सिर्फ दिल की बात सुनने से काम नहीं चलता, यहां से भी काम लेना पड़ता है। और यहां से काम कैसे लिया जाता है? आप किसी भी चीज का डिसीजन लेना चाहते हो, अगर आप business के अंदर कोई डिसीजन लेना चाहते हो तो वहां पे आपकी economics आपकी हेल्प करती है। आपको economics ये बताएगा कि आप किस तरह के इकोनॉमिक सिस्टम के अंदर हो, क्या आप मिक्स्ड इकोनॉमी में हो, क्या आप कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में हो, क्या आप सोशलिस्ट इकोनॉमी के अंदर हो। अगर आपको ये समझ आएगा तो आप इस चीज को समझ के डिसीजन लोगे। जैसे हमने बात करी थी ना अभी मोमोज वाली बात, गोलगप्पे वाली बात। अब अगर मैं बोलूं कि भाई रसगुल्ला जो कोलकाता के अंदर फेमस है उसको दिल्ली में जगह जगह बेचना स्टार्ट कर दो, तो it would be a wrong decision, क्योंकि आपने दिमाग नहीं लगाया ना। रसगुल्ले की डिमांड कोलकाता में, वेस्ट बंगाल में ज्यादा है, दिल्ली में नहीं है, तो उसका business वहीं करो।
मोमोज की डिमांड दिल्ली में है, दिल्ली में भी कहां पे, जहां पर यंग जनरेशन आती है, यानी कि कॉलेज के आसपास की मार्केट्स, स्कूल्स के आसपास की मार्केट्स, कॉलेज के आसपास की मार्केट्स, जहां पर यंग जनरेशन है। तो ये सब क्या है यार, ये सब स्टडी ऑफ economics है। इन इस economics की स्टडी करके या business को फॉर्म कर सकते हो, एक बेटर डिसीजन ले सकते हो। और कई बार ये कई रिपोर्ट्स के अंदर ये बताया गया है मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे बच्चों, कि एक अच्छा बिजनेसमैन, एक अच्छा business तभी आप डेवलप कर सकते हो when you have the capability to make a good decision. अगर आपके पास एक अच्छा डिसीजन लेने की कैपेबिलिटी है, कैपेसिटी है आपके पास, तो, तो you can become a very good businessman. तो मेरी बात को याद रखना, सीए के बाद, सीए करने के बाद बहुत लोग अपना business करते हैं, स्टार्टअप करते हैं। आपने अभी जो हमारे बोट कंपनी के ओनर हैं, उनका नाम मेरे ख्याल से अमन है, he is also chartered accountant. उन्होंने भी अपनी चार्टर्ड अकाउंटेंट की पढ़ाई को, पढ़ाई की हेल्प से, पढ़ाई की मदद से एक डिसीजन लिया, एक बहुत बड़ी कंपनी बनाई। राइट नाउ जो उनका ब्रांड है, it is one of the fastest growing brand in India. और आपको ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मिलेंगे। मैं आपके लिए ऐसी वीडियो भी लेके आऊंगा जो आपको ऐसे मोटिवेट करें कि आपको पता लगे कि हाँ भाई किन किन, मतलब सीए करने के बाद आप कहां कहां पहुंच सकते हो, एक बहुत बढ़िया इकोनॉमिस्ट बन सकते हो आप, है ना। तो दोस्तों एक डिसीजन मेकिंग की आदत अभी से बना लो। और अभी आपको क्या डिसीजन लेना है, आपको अभी डिसीजन लेना है कि आप आने वाले 65 डेज के बाद जो आपके पेपर होने वाले, जो आपके 14 दिसंबर, 14 दिसंबर 2022 से आपके CA Foundation के पेपर स्टार्ट होने वाले हैं, उस पेपर के अंदर आप अभी से डिसीजन लो कि आप अपना 100% नहीं, 100% के बियॉन्ड दोगे और अपने पेरेंट्स को, पापा को, मम्मी को, बड़े भैया को, बड़ी बहन को, छोटे भाई बहन को भी प्राउड फील कराओगे। और थोड़ा प्राउड मुझे भी फील करा देना कि हम भी कैसे हैं कि हमने जिस बच्चे को पढ़ाया था, जिसके लिए हमने 2 महीने 2.5 महीने रात दिन मेहनत करी, उसका CA Foundation क्लियर हो गया। ठीक है बच्चों, आगे बढ़े, बहुत बढ़िया। अब हम बात करेंगे, देखो business economics क्या है हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, इस बारे में और बात करेंगे, कोई डेफिनेशन की बात करेंगे, कुछ प्रैक्टिकल बात करेंगे। तो मीनिंग ऑफ business economics, मैंने आपको बात समझाई कि business economics का सबसे बड़ा पार्ट क्या है, that is decision making. Decision making कैसे ली जाती है? डिसीजन मेकिंग आप अपने दिन में कम से कम 10 बार देखते हो। सुबह उठती है आपकी मम्मी, प्यारी प्यारी मम्मी, कि आज घर में क्या बनाया जाए।
डिसीजन लिया गया कि आज भिंडी बनेगी, डिसीजन लिया गया रात को गेस्ट ने आना है तो राजमा चावल बनेंगे, ये भी डिसीजन लिया गया, ये भी डिसीजन है ना एक तरीके का। अब डिसीजन लिए कैसे गया? भिंडी का डिसीजन मम्मी ने कैसे लिया होगा? पहले मम्मी ने फ्रिज खोला, फ्रिज में देखा क्या क्या पड़ा है। मम्मी ने बोला यार टिंडे तो कल ही खाए थे, यार लौकी खाता नहीं है तू, अब लौकी का, अब आपकी एज का बच्चा, मेरी एज का बच्चा कहाँ खाता है लौकी, लेकिन खाना चाहिए। देखो मैं बच्चा नहीं हूं लेकिन मैं भी लौकी नहीं खाता, लेकिन खाना चाहिए, ग्रीन वेजिटेबल्स जरूर खाने चाहिए यार। और खाने से ना एक न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, न्यूट्रिएंट से माइंड भी आपका तेज काम करना चालू करता है। छोड़ो अब मैं डॉक्टर नहीं बनता यहाँ पे। तो बेसिकली मम्मी ने तीन सब्जियों में से एक सब्जी चूज करी भिंडी, कि आज भिंडी बनेगी। डिसीजन मेकिंग करी, डिसीजन मेकिंग करी। तो हर पॉइंट पे, लाइफ के हर पॉइंट पे decision making is a very important point. But right now we are talking about business economics. तो आपके सामने तीन कैरेक्टर हैं। One is mister Ashok who is the CEO of a company, second is miss Monica who is a CMO यानी कि chief marketing officer of the company, then mister Gurpreet साडे पाजी who is the chief financial officer of the company. Ashok ने, जो कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, who is the, who holds the power to make a final decision, final decision mister Ashok लेते हैं। तो मिस्टर अशोक ने बोला कि Monica ma'am and mister Gurpreet आप ऑफिस आ जाइए, हम आज एक मीटिंग करेंगे। ठीक है, अब बड़े लोग हैं ना, स्टाइल से बोलते हैं कि miss Monica and Gurpreet in my office right now, ऐसे बोलते हैं ना बड़े बड़े लोग। ठीक है, मैं नहीं बोलता ऐसे यार, मैं सिंपल बोलता हूँ कि भाई प्लीज ऑफिस आ जाओ, कुछ बात करनी है। तो अश-, क्या पता अशोक जी ने भी ऐसे ही बोला हो कि मोनिका जी गुरप्रीत जी ऑफिस आ जाओ, कुछ बात करनी है। तो अशोक जी ने मोनिका जी को गुरप्रीत जी को बिठाया और एक चाय और बिस्किट सर्व कराए कि मैडम चाय लो, गुरप्रीत जी चाय लो, बिस्किट भी खा लो, ਤੁਹਾਡਾ मन करे तो गुरु खा लो। ठीक है जी, चलो। तो अशोक ने बोला कि मैंने आप दोनों को यहां पे बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करने के लिए बुलाया है। तो मोनिका और गुरु भी दोनों एकदम ऐसे सकते में आ गए, अटेंटिव, अटेंटिव हो गए। जैसे आप स्कूल में क्या होता था, बोलता था ना टीचर कि आज हम एक बिग अनाउंसमेंट करने वाले, तो बच्चे ऐसे हो जाते थे, क्या छुट्टी है, क्या छुट्टी है। तो ऐसे ही मोनिका जी और गुरप्रीत जी एकदम सख्ते में आ गए, अटेंटिव हो गए, ये क्या बात होने वाली है। तो अशोक जी ने बोला कि देखो बात ऐसी है कि मैं चाहता हूं कि हम एक सॉफ्ट ड्रिंक का business स्टार्ट करें। I want to launch a soft drink brand. आप दोनों इस बारे में क्या सोचते हो? तो मोनिका जी ने बोला कि sir it is a big decision to make, और इस डिसीजन को लेने के लिए हमें कुछ समय चाहिए, आप हमें 24 आवर्स दीजिए and we will get back to you.
अशोक जी ने बोला कि मैडम समय ही तो नहीं है, time is money, money is time madam, ऐसे बोलते हैं बड़े बड़े लोग, और ऐसा होता भी है। अभी आप बच्चे हो ना, जब चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाओगे तो आप भी ऐसे बोलोगे फटाफट बोलो फटाफट बोलो, my time is very precious, time is money my friend, ऐसे बोलोगे आप भी। तो अशोक ने बोला कि मैम टाइम नहीं है, लेकिन ये बात मैंने बहुत टाइम से मैं इस बारे में सोच रहा हूं, बहुत टाइम से मैं इस बारे में रात दिन सोचता हूं कि हमें कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक का business, सॉफ्ट ड्रिंक से मतलब मैं कोल्ड कोका कोला, पेप्सी के बारे में बात कर रहा हूं, क्या हमें वैसा एक ब्रांड लॉन्च करना चाहिए? वहीं पे गुरप्रीत जी बोलते हैं सर मोनिका मैम ने बिल्कुल ठीक बोला, इतने बड़े डिसीजन के लिए हमें कुछ टाइम चाहिए होगा, लेकिन टाइम के साथ साथ मैं आपको एक बात और बता दूं। उन्होंने कहा बताओ पाजी दसो की गल हैगी, टेंशन की है, ए दसो। तो गुरप्रीत ने जी ने बोला कि सर बात ऐसी है कि ये एक बहुत competitive मार्केट है, business economics को माइंड में रखते हुए अगर हमने एक सॉफ्ट ड्रिंक का ब्रांड लॉन्च करना है तो हमें सोचना पड़ेगा कि हमारी जो मार्केट है उसमें कंपटीशन कितना है। तो गुरप्रीत जी ने बोला कि अशोक सर ये बहुत ही competitive मार्केट है और कुछ महीने पहले एक कंपनी ने सेम प्लान के साथ एक प्रोडक्ट लॉन्च करने का ट्राई किया था, वो फेल हो गए। तो वहीं पर अशोक बोलते हैं कि Gurpreet don't be so negative, हमें मोटिवेटेड रहना होगा, हमें जो कंपनी फेल हुई है हम उसके फेलियर से भी सीखना है कि वो फेल क्यों हुए हैं, और जो कंपनीज ग्रो कर रही हैं हमें उनसे भी ये सीखना है कि वो ग्रो कैसे कर रही हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले पांच साल में, ये मैं नहीं बोल रहा, मिस्टर अशोक बोल रहे हैं, अशोक जी बोल रहे हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले पांच सालों में ये सेक्टर बहुत ग्रो करेगा, और जैसे जैसे सेक्टर ग्रो करेगा गुरप्रीत पाजी तुम्हारी सैलरी भी तो बढ़ जाएगी। ये गुरप्रीत पाजी आपकी सैलरी भी तो बढ़ेगी। अब गुरप्रीत पाजी ने सैलरी की बात सुना तो यार अब तो उन्होंने सोचा कि अशोक जी की साइड लेनी चाहिए, अशोक जी बात तो ठीक कर रहे हैं, आने वाले पांच सालों में सेक्टर ग्रो तो करेगा। मोनिका मैम बोली कि सर मैं फिर भी आपको एक चीज बोलनी चाहूंगी कि सर हमें अगर ये ब्रांड लॉन्च करना है तो हमें ये बात भी माइंड में रखनी चाहिए कि सर आजकल जो हमारा यूथ है, जो न्यू जनरेशन है, वो बहुत ज्यादा अवेयर हो गई है अपनी हेल्थ को लेके, बहुत ज्यादा अवेयर हो गई है किसको लेके, अपने पेट को लेके, अपनी हेल्थ को लेके, डोलो शोलो को लेके। तो क्या आपको लगता है कि ऐसी ड्रिंक काम करेगी? अशोक जी ने बोलते हैं कि देखो मोनिका मैम और गुरप्रीत, आपको मैंने दोनों को यहां पे नेगेटिव होने के लिए नहीं बुलाया, मैंने आपको यह बताने के लिए बुलाया है कि मैं एक डिसीजन ले रहा हूं और आप मुझे यह बताओगे कि उस डिसीजन को कैसे बेस्ट इंप्लीमेंट करना है। मेरी एक टीम ऑलरेडी रिसर्च पे लगी हुई है पिछले तीन महीने से, और रिसर्च का जो रिजल्ट है वो ये है कि आने वाले पांच सालों में सॉफ्ट ड्रिंक की इंडस्ट्री बहुत ग्रो करने वाली है। And I am telling you this thing कि we are going to launch a soft drink brand very soon, like within 2 months. So अपनी सीट की पेटियाँ बाँध लो और काम पर लग जाओ। तो मोनिका जी आप हो चीफ मार्केटिंग ऑफिसर, आप पूरा मार्केटिंग का प्लान बना लो, जो टीम आपको क्रिएट करनी है टीम क्रिएट कर लो, को बढ़िया बढ़िया लोग अपनी कंपनी में जो मार्केटिंग वाले हैं उनको ले आओ, नए लोग ले आओ। और गुरप्रीत जी आप चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हो, चीफ फाइनेंस ऑफिसर हो, तो आप फाइनेंसेस भी देखना स्टार्ट करो, कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए होगी, क्या इन्वेस्टमेंट हमारे पास है कि बाहर से लेनी है, स्टेक होल्डर कौन कौन होंगे, शेयर होल्डर कौन कौन होंगे, सब कुछ देख लो, सब कुछ मुझे करके एक दिन के अंदर पूरी रिपोर्ट दो कि कैसे करना है। तो गुरप्रीत और मोनिका दोनों एकदम खुश होकर बोलते हैं कि ठीक है, अगर कंपनी बढ़ेगी तो हमारी भी ग्रोथ होगी, हमारी ग्रोथ होगी तो और पैसा आएगा। तो यहाँ पर मोनिका और गुरप्रीत दोनों अशोक की बात मान जाते हैं। बेसिकली इस मीटिंग के अंदर, इस मीटिंग का ऑब्जेक्टिव क्या था? इस मीटिंग का ऑब्जेक्टिव था डिसीजन मेकिंग, एक डिसीजन बनाना। Business economics के अंदर एक डिसीजन मेकिंग एक बहुत बड़ा काम है और ऐसे ही डिसीजंस बनाए जाते हैं, इसे ही बोलते हैं डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग के अंदर हमारा काम क्या-क्या होता है, आइए इसको हम आगे समझेंगे। Decision making refers to the process, यानी कि it is a process. Decision making is refers to the process of selecting an appropriate alternative that will provide the most efficient means of attaining a desired end from two or more alternative courses of action. Decision making एक प्रोसेस है जिसके अंदर हम बहुत सारे ऑल्टरनेटिव को एनालाइज करते हैं, उनको एफिशिएंटली एनालाइज करते हैं और उनको एनालाइज करने के बाद एक डिजायर्ड डिसीजन लेते हैं और डिजायर्ड रिजल्ट क्रिएट करते हैं। जैसे लास्ट में स्लाइड में हमने समझा कि अशोक ने, मोनिका ने और गुरप्रीत ने आपस के मीटिंग के अंदर एक बार डिसाइड करे कि अगर हम जो ब्रांड पहले फेल हो चुके हैं, जो ब्रांड ऑलरेडी मार्केट में है, दोनों को अच्छे से एनालाइज करके एक बढ़िया business प्लान क्रिएट करें तो हम सॉफ्ट ड्रिंक के ब्रांड को बहुत तगड़ा ग्रो कर सकते हैं। This is the decision making process. Decision making also involves evaluation of feasible alternative, rational judgment on the basis of information and choice of a particular alternative with the decision maker find the most suitable decision. अब मैंने यहां बोला, जब अशोक ने यह बताया मोनिका और गुरप्रीत को कि देखो दोनों मेरी बात सुन लो, मेरी एक टीम 3 महीने से ऑलरेडी मेरे प्लान पे रिसर्च कर रही है, यानी कि इंफॉर्मेशन गैदर कर रही है, यानी कि बहुत सारी डाटा, बहुत सारी इंफॉर्मेशन, बहुत सारी रिपोर्ट्स पढ़ रही है कि क्या हमें business लॉन्च करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। और उस सबको माइंड में रखते हुए मैंने डिसीजन बनाया है कि yes we are going to launch a soft drink brand within 2 months. ठीक है, तो यहाँ पे सेकंड पॉइंट हमें यह बता रहा है कि डिसीजन मेकिंग के अंदर हम ऑल्टरनेटिव को भी एनालाइज करते हैं, रेशनल जजमेंट लेते हैं on the basis of Information and choice of a particular alternative. अलग-अलग ऑल्टरनेटिव को, अलग-अलग यू नो अवेलेबल रिसोर्सेज को, अलग-अलग इंफॉर्मेशन को माइंड में रख के, रिसर्च करके, एनालाइज करके हम एक डिसीजन बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, लास्ट पॉइंट पढ़ते हैं जो आपका एक ब्लू एक आपके बॉक्स के अंदर जो है, as explained above the question of choice arises because our productive resources such as land, labour, capital and management are limited and can be employed in alternative use. अब देखो ध्यान से समझो, अगर मैं एक business स्टार्ट करना चाहता हूं, अगर मैं एक business स्टार्ट करना चाहता हूं तो मेरे पास ना हमेशा रिसोर्सेज लिमिटेड रहेंगे। मेरे पास लैंड लिमिटेड रहेगा, मेरे पास मशीनरीज लिमिटेड रहेगी, मेरे पास लेबर लिमिटेड रहेगी, और कुछ तो मेरे पास रिसोर्सेज ऐसे भी होंगे जो फिक्स्ड रिसोर्सेज हैं जिन्हें मैं शॉर्ट टर्म के अंदर चेंज नहीं कर सकता, और कुछ रिसोर्सेज ऐसे होंगे जिनको मैं शॉर्ट टर्म में चेंज कर सकता हूं। कुछ रिसोर्सेज ऐसे होते हैं जो हमारे फिक्स्ड होते हैं जिनको मैं लॉन्ग टर्म में ही चेंज कर पाऊंगा, जैसे कि लैंड है या कोई बहुत बड़ी मशीनरी है जो 2 करोड़ रुपए की आई है, क्या मैं उसको शॉर्ट टर्म में चेंज कर सकता हूं? मैं उसको चेंज नहीं कर सकता। तो यहां पर क्या है ना कि यहां पर according to the available resources I have to make a decision. उस डिसीजन को लेने के लिए मुझे business economics में इकोनॉमिक थ्योरीज और business प्रैक्टिसेस को दोनों को आपस में मैच करके एक डिसीजन लेना पड़ता है, जिसको बोलते हैं business economics या जिसको बोलते हैं डिसीजन मेकिंग। तो मैं ये बोलना चाह रहा हूं आपको, डिसीजन मेकिंग एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है किसी भी business economics में या किसी भी business के अंदर। ठीक है, और जैसे कि हमने अभी तक समझा है, अभी तक हमने ये समझा है मेन बात कि हमारे resources are limited but our resources are limited but our demands are unlimited. तो इन सब चीजों को माइंड में रख के हमें एक बेस्ट डिसीजंस लेने पड़ते हैं business के अंदर। Business economics का मतलब क्या है? Business, अब हम बात करेंगे business economics की कोर मीनिंग की। Business economics also referred as managerial economics generally refers to the integration of economic theories with business practice, यानी कि इकोनॉमिक थ्योरी और business प्रैक्टिस के इंटीग्रेशन को हम बोलते हैं business economics. ये हम ऑलरेडी पहले समझ चुके हैं। While the theory of economics provide the tools which explain various concepts such as demand, supply, cost, price, competition, business economics applies these tools in the process of business decision making. हमें इकोनॉमिक थ्योरी क्या क्या प्रोवाइड करेगी कि डिमांड के बारे में बताएगी, इनकम के बारे में बताएगी, कंपटीशन के बारे में बताएगी, प्राइस के बारे में बताएगी, और इन सब इकोनॉमिक थ्योरीज को, इन सब इकोनॉमिक इंफॉर्मेशन को यूज करके हम business economics के अंदर एक या business के अंदर हम एक डिसीजन मेक करते हैं, डिसीजन क्रिएट करते हैं। ठीक है दोस्तों, दस Business economics comprises economic knowledge, logic, theories and analytic tools that are used for rational business decision making. ये तीनों पॉइंट हम ऑलरेडी पहले समझ चुके हैं, ठीक है जी। तो लास्ट पॉइंट पढ़ते हैं। In brief, business economics is applied economics that fills the gap between economic theory and business practice. थोड़ा सा आपको मैं और डीप समझाता हूं इन दोनों चीजों के बारे में। डीप हमें यह समझना है कि देखो, हमने इलेवन ट्वेल्थ में business थ्योरीज पढ़ी हैं, हमने डिमांड पढ़ा है, हमने सप्लाई पढ़ा है, हमने और भी चीजें पढ़ी है, लेकिन हमने उनका एप्लीकेशन वर्जन नहीं पढ़ा कि उनको अप्लाई कैसे करेंगे। जैसे हमने ये समझ लिया कि डिमांड क्या होती है, हमने सप्लाई पढ़ लिया, लेकिन उसको कभी अप्लाई करना नहीं सर, अप्लाई कैसे करेंगे। तो business economics बेसिकली उस गैप को कि इकोनॉमिक थ्योरीज को समझने के साथ साथ जो उसको अप्लाई करने के बीच में जो गैप है, उस गैप को business economics फिल करती है। यानी कि जब मैं इकोनॉमिक थ्योरीज और business प्रैक्टिसेस को आपस में आके मिलवा दूं, उनके गैप को खत्म कर दूं कि जो मैंने business economics की थ्योरीज के अंदर पढ़ा है, मैं उसको business की कॉन्सेप्ट में, business प्रैक्टिस के अंदर जब मैं उसको अमेलगमेट कर दूं, मिक्स कर दूं, इंटीग्रेट कर दूं, तो उसको बोलते हैं business economics. सिंपल सी बात है, ठीक है जी। आगे बढ़े, चलो डेफिनेशन। जोल डीन ने एक डेफिनेशन दी है that business economics is essentially a component of applied economics as it includes application of selected quantitative techniques such as linear programming, regression analysis, capital budgeting, break-even analysis and cost analysis. ये डेफिनेशन है, आप याद कर सकते हो तो कर लो, इसको समझ तो हम ऑलरेडी चुके हैं। अब रटवा तो मैं आपको नहीं सकता यहाँ पे ना। अब अगर Class के अंदर बैठे हो तो मैं आपको बोल बोल के रटवाता कि बोलो के दिखाओ, बोल के दिखाओ, बोल के दिखाओ, तुम सबको बोलना है, बोल के दिखाओ। लेकिन अब यार ऐसे तो नहीं बुलवा सकता। लेकिन अगर आपको डेफिनेशन याद करना चाहते हो, अगर आपको डेफिनेशन कोई क्रैम करना चाहते हो, कोई रटना चाहते हो, तो उसको जोर जोर से बोलो। रिवीजन में एक पॉइंट सबसे डिफरेंट है जो शायद बहुत कम बच्चों को पता होगा या बहुत कम लोग अप्लाई करते हैं कि रिवीजन बोल बोल के करनी चाहिए। बोल बोल के रिवीजन करने से क्या होता है ना कि आप कुछ कर रहे हो, उससे क्या है, दिमाग नहीं हिलता। बच्चे बार बोलते हैं कि जब मैं रिवाइज करने बैठता हूँ line by line by line by line, मेरा दिमाग डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, डिस्ट्रैक्शन आ जाती है, डिस्ट्रैक्शन है ना, बड़े बड़े वर्ड्स हैं, डिस्ट्रैक्शन आ जाती है। अब उस डिस्ट्रैक्शन को दूर करने का सिर्फ एक ही तरीका है ना, उस डिस्ट्रैक्शन को दूर करने का सिर्फ, वैसे दो तरीके मैं एक की बात करूंगा, एक हम बात करेंगे अलग वीडियो में। अब दूसरी वीडियो के लिए भी कंटेंट चाहिए ना मुझे, आपको एंजॉय कराने के लिए, सिर्फ पढ़ाता रहूंगा तो मजा नहीं आएगा। तो जोर जोर से बोल बोल के पढ़ो। जैसे मानो कि आप ये डेफिनेशन पढ़ो तो ऐसे पढ़ो, business economics is essentially a component of applied economics as it includes application of selected quantitative techniques such as linear programming, regression analysis, capital budgeting, break even analysis and cost analysis. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो दो चीजें हो रही हैं। यहाँ पे आपका लिप्स, आपकी आईज, आपका माइंड, आपके हैंड्स, आपकी सारी जो आपकी इंद्रियां हैं, जो आपकी सारी वर्किंग चीजें हैं, वो सब चीजें एक ही पॉइंट पे काम कर रही हैं। यानी कि समझ रही है कि business economics क्या होता है। तो डिस्ट्रैक्शन कैसे होगा? डिस्ट्रैक्शन कब होता है? जब आप पढ़ कुछ और रहे हो, सोच कुछ और रहे हो, आपका दिमाग कहीं और है, आंखें कहीं और है। अब आंखें भी यहीं पर हैं, जबान भी यहीं पर है, यानी कि आप बोल भी यही रहे हो, दिमाग भी यही है, तो फिर डिस्ट्रैक्शन के चांसेस जीरो। एक तरीका और है, उसको मैं अलग बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। चलो आगे बढ़ेंगे। अब हम बात करेंगे माइक्रो economics की और मैक्रो economics की। I am sure कि अभी तक आपको ये समझ आ गया होगा भाई कि business economics क्या होता है। मैं उसको और आसान तरीके से नहीं समझा सकता, और अभी हमारी स्पीड फिर भी स्लो है, लेकिन आगे हम थोड़ी चीजों को फास्ट लेके चलेंगे, क्योंकि हमने, अ, चीजों को हम, it is not a, it is not a subjective paper, it is objective paper. Subjective paper नहीं है, ऑब्जेक्टिव है। तो सब्जेक्टिव के अंदर तो लिखना पड़ता है, तो हम चीजों को बहुत एनालाइज करते हैं, बहुत समझते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें कॉन्सेप्ट को समझना है। सब्जेक्टिव के लिए आप क्या करते हो ना, कुछ भी लिखोगे, कुछ भी पढ़ोगे। हमने यहाँ पे वो पढ़ना है जो हमारे एग्जाम में आएगा। लेकिन आज का चैप्टर स्टार्टिंग है तो थोड़ा स्लो है, बच्चों को थोड़ा पेस समझ आए, लेकिन धीरे धीरे हम पेस पकड़ेंगे। तो आपको मेरी पेस को पकड़ना पड़ेगा और हम पढ़ेंगे वही जो एग्जाम में आना है। फालतू बातें मेरे को करने की आदत नहीं है, वैसे मैं थोड़ी बहुत आपके एंजॉयमेंट के लिए करता हूं, लेकिन फिर भी उसमें कहीं ना कहीं हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू को लेके चलेंगे, ठीक है दोस्तों। तो अब हम पढ़ेंगे, पानी पीना भी जरूरी है, आप भी पिया करो time to time. Micro economics and macro economics. अब आप बोलोगे सर माइक्रो मैक्रो ऑलरेडी पढ़ चुके, क्या बकवास कर रहे हो, इससे बढ़िया कोई बात ही नहीं है। जो पढ़ चुके हो वही सिलेबस में है, दोबारा रिवाइज कर लो। अगर एक क्वेश्चन आ गया तो बल्ले बल्ले, मजा नहीं आ जाएगा, क्वेश्चन आ जाएगा फिर तो। पास भी तो होना CA Foundation में, प्रूव नहीं करना किसी को, सिर्फ बोलने से फायदा नहीं होगा कि हाँ जी शर्मा जी का बेटा सीए की तैयारी कर रहा है। तैयारी का मजा तब है जब तैयारी में सक्सेस मिले। कि जी फलाना लड़का यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, सुनने में बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन जब पांच अटेम्प्ट देने के बाद पेपर क्लियर नहीं होता ना, तो कोई फायदा नहीं है। ऐसे ही CA Foundation की तैयारी तो कर रहे हो, लेकिन एक बात ध्यान रखना, CA Foundation क्लियर करोगे तभी उसका असली मजा है। सीए, सीए इंटर में जाओगे, एंटर नहीं, सीए इंटर में जाओगे, सीए इंटर में एंटर करोगे तभी मजा है, ऐसे मजा नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो micro and macro economics subject matter, अगर मैं सब्जेक्ट मैटर ऑफ economics छोड़ दो, बेकार की बातें हैं। सिंपल बात यह है कि मैं economics को दो चीजों में डिवाइड कर सकता हूं। What is, first is micro, second is macro. Micro economics बहुत सिंपल सी बात है। माइक्रो economics के अंदर हम, हम बिहेवियर को स्टडी करते हैं। It is basically the study of the behaviour of different individuals and organisation within an economic system. Micro economics, micro और मैक्रो, माइक्रो और मैक्रो। माइक्रो में से एम हटा दो, सी हटा दो, आर हटा दो, ओ हटा दो, आई बच जाएगा। माइक्रो में से अगर मैं देखो यहां लिखता हूं मैं आपका माइक्रो, यहां लिखता हूं आपका मैक्रो। अगर मैं इन सबको हटा दूं, देखो एम सी आर ओ कटा, यहां पे भी एम कटा, सी कटा, आर कटा, ओ कटा, बच के क्या है यहाँ पे, क्या बच के आया, यहाँ बच के आया आई, यहाँ बच के आया ए, यहाँ बच के आया ए, यहाँ बच के आया आई, यहाँ बच के आया, उल्टा बोल दिया ना, यहाँ बच के आया आई, यहाँ बच के आया ए। ठीक है भाई, तो माइक्रो में से मैंने एम काटा, सी काटा, आर काटा, ओ काटा। मैक्रो में से मैंने एम काटा, सी काटा, आर काटा, ओ काटा, बच के क्या आया आई, माइक्रो में से बचा आई, मैक्रो में से बचा ए, माइक्रो में बचा आई, माइक्रो में बचा ए, तो आई और ए इतना याद रख लो, माइक्रो मैक्रो में डिफरेंस आ जाएगा। तो माइक्रो के अंदर हम बात करते हैं आई की, मतलब इंडिविजुअल की। माइक्रो में बात करते हैं आई की, यानी कि इंडिविजुअल की। तो माइक्रो economics स्टडी करता है behaviour of individuals, behaviour of one organisation और more than one organisations within an economic system. In other words, अगर हम दूसरे शब्दों में बोलें तो micro economics examines how the individual units, जैसे कि कंज्यूमर और firms, make decisions as to how to efficiently allocate their scarce resources. सारा का सारा खेल भाई रिसोर्सेज पे है। रिसोर्सेज स्कार्स हैं, there is a scarcity of resources and we have to make a decision कि हमें उन रिसोर्सेज को कैसे यूज करना है। तो दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट बार बार सुनाई देंगे, क्या? One is scarcity, second is decision. हम डिसीजन की बात बार बार क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यहां पे हम business economics की बात कर रहे हैं और business economics के अंदर डिसीजन मेकिंग बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। होल economics के अंदर स्कैरसिटी ऑफ रिसोर्सेज बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। एक बात अगर आप याद रख लोगे कि human wants are unlimited but availability of resources are limited, तो आपको बहुत बड़ी-बड़ी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो माइक्रो economics बात करता है इंडिविजुअल यूनिट्स के बारे में, माइक्रो economics बात करता है कंज्यूमर्स के बारे में, यानी कि जैसे कि माइक्रो economics क्या बात करता है, माइक्रो economics बात करता है आपके बारे में किस चीज के बारे में, प्रोडक्ट प्राइसिंग के बारे में, इंडिविजुअल डिमांड के बारे में यानी कंज्यूमर डिमांड के बारे में, प्रोड्यूसर सप्लाई के बारे में और लोकेशन ऑफ अ इंडस्ट्री के बारे में। जबकि मैक्रो economics बात करता है आप किस बारे में, आगे बताऊंगा। तो माइक्रो के बारे में आपने क्या समझा, माइक्रो बात करता है आई इंडिविजुअल के बारे में, इंडिविजुअल यानी कि कंज्यूमर के बारे में, यानी कि प्रोड्यूसर के बारे में, एक अकेली ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, ठीक है। आगे बढ़े, सेकंड मैक्रो economics. भाई मैक्रो economics बात करता है, macro economics is a study of overall economic phenomena of और द इकोनॉमी एज अ होल। देखो यहां पे क्या बचा, जब मैंने मैक्रो में से एम सी आर ओ काटा तो मेरे पास आया ए, माइक्रो में आया आई, मैक्रो में आया ए। ए का मतलब क्या है, एग्रीगेट यानी कि टोटल। मैक्रो economics में वी टॉक अबाउट एग्रीगेट्स और टोटलिटी, और टोटलिटी। बहुत देर बोली है ना ऐसे एकदम जब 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 जबान लड़-, लड़खड़ा रही है अब। <laughs> तो एग्रीगेट का मतलब है टोटलिटी यानी कि टोटल। तो मैक्रो economics के अंदर हम बात करते हैं होल इकोनॉमिक सिस्टम की। In macro economics we talk about overall economic phenomena और इकोनॉमी एज अ होल और whole economic system. In macroeconomics we don't talk about the individual units, we don't talk about the individual parts, we don't talk about the consumers, we don't talk about the individual supply or individual demand. In the microeconomics we talk about the aggregates, the economic aggregate. And what are the economic aggregates? That are national income, general price level. We talk about foreign exchange, we talk about balance of trade, we talk about overall level of employment, we talk about inflation, we talk about recession, we talk about something related to whole economy. But in microeconomics we talk about smaller units. We talk about the rice production of Bihar. In microeconomics we talk about the individual demand and supply, but in macroeconomics we talk about the aggregate demand and supply, यानी कि पूरी इकोनॉमी का टोटल डिमांड कितनी है। माइक्रो में we talk about, microeconomics में we talk about the, देखो माइक्रो economics और मैक्रो economics के दो ऑब्जेक्टिव हैं, सबका दोनों का एक एक ऑब्जेक्टिव है। माइक्रो economics का ऑब्जेक्टिव है प्राइस फॉर्मेशन करना, डिमांड और डिमांड सप्लाई होगी मार्केट में, demand individual demand individual supply. हम मार-, हम कहां पढ़ते हैं, माइक्रो economics के अंदर पढ़ते हैं। डिमांड और सप्लाई से, जब डिमांड और सप्लाई के मैच से, डिमांड और सप्लाई के फ्लक्चुएशन से, ये तो आप ट्वेल्थ के अंदर इलेवंथ के अंदर पढ़ चुके हो यार कि डिमांड और सप्लाई के फ्लक्चुएशन से किसी प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड होता है, प्राइस डिटर्मिनेशन होता है। तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, प्राइस डिटरमाइन करना। मैक्रो economics का ऑब्जेक्टिव क्या होगा, national income, एम्प्लॉयमेंट, ये सब डिटरमाइन करना। ठीक है, तो माइक्रो और मैक्रो बेसिक आपको समझ आ गया कि बेसिक डिफरेंस क्या है। इस डिफरेंस को आप टैब-, टेबुलर फॉर्म के अंदर पढ़ लो। देखो फिर बता रहा हूं, ऑब्जेक्टिव पेपर है ये सब, टेबुलर फॉर्म वेबुलर फॉर्म क्यों बता रहा हूं कि आपको पॉइंट यहां इस छोटी सी जगह पे घुस जाए। देखो इंटर के अंदर भी economics तो पढ़नी है, एफएम और इको पढ़नी है। economics जितनी अच्छे से पढ़ोगे उतने अच्छे से एफएम और economics समझ आएगी। और उन सबको छोड़ दो, CA Foundation तो क्लियर करना है ना, मैं आपको फिर लिख के दे दूंगा बात एक कहीं पे भी किसी भी पेपर पे, चाहे पेपर कोर्ट का ले आना, कि अगर पेपर पास करना है CA Foundation तो बच्चों पेपर 4 यानी कि business economics और business कमर्शियल नॉलेज की तैयारी बहुत जरूरी है। तो माइक्रो और मैक्रो में डिफरेंस क्या है आपके सामने सब डिफरेंस लिखे हैं, मैं एक एक करके पढ़ूंगा और एक एक करके समझाने का ट्राई करूंगा। मुझे लगता है कि समझाने की जरूरत पड़ेगी नहीं, हम ऑलरेडी ये बातें सारे कर चुके हैं। So micro economics is a study of particular firms, individual firm की बात कर रहा हूं मैं, individual household, individual income, wages, demand, individual industry etcetera. Macro economics में it examines the forest and not the trees. कितनी अच्छी बात लिखी है ना, इट एग्जामिन्स द फॉरेस्ट यानी कि वो पूरे इकोनॉमी की बात कर रही है, इंडिविजुअल फैक्ट्री की बात नहीं कर रही। Here we are talking about the overall forest, we are not talking about a one tree, we are talking about the overall forest, यानी we are talking about the overall economy, we are not talking about the sector, we are not talking about the agriculture sector, we are not talking about the industrial sector, we are not talking about the service sector, we are talking about the whole economy. हम पूरी इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, हम किसी एक सेक्टर की बात नहीं कर रहे। Thus it analyzes, it analyzes and establishes the functional relationship between large aggregates. देखो एक बात और समझ लो, माइक्रो economics और मैक्रो economics हम डिफरेंस तो पढ़ रहे हैं, लेकिन किसी भी तरीके से अगर मैं ये बोलूं कि माइक्रो economics और मैक्रो economics दोनों एकदम अलग इंडिविजुअल, दोनों का एक दूसरे से कोई भी लेना देना नहीं है, तो बिल्कुल गलत बात होगी। चाहे मैं किसी देश की बात करूं, चाहे मैं किसी business की बात करूं, चाहे मैं किसी फर्म की बात करूं, चाहे मैं किसी कंट्री की बात करूं, चाहे मैं किसी business की बात करूं, चाहे मैं किसी फर्म की बात करूं, चाहे मैं किसी भी की बात करूं, माइक्रो economics और मैक्रो economics दोनों अपना रोल साथ-साथ प्ले करती हैं। दोनों के दोनों अपने साथ में चलेंगी, दोनों अलग नहीं चलेंगे। ठीक है ना। जैसे मैं ऐसा कह सकता हूं कि भाई business, अगर देखो अब मेरी मानो मैंने एक फैक्ट्री स्टार्ट करनी है तो मेरी एक इंडिविजुअल यूनिट है, it is not about the whole economy, it is about my economy, my pocket, my investment, my you know the monthly income, so it comes under the micro economics. But ऐसा नहीं है कि मैक्रो economics के फैक्टर मेरी माइक्रो economics की प्रोडक्शन यूनिट्स को, मेरे माइक्रो economics के कंपोनेंट्स को इन्फ्लुएंस नहीं करते? बिल्कुल करते हैं। माइक्रो economics के कंपोनेंट जैसे कि individual income, wages, demand, individual industry, micro economics के कॉन्सेप्ट्स को, इंडिकेटर्स को जरूर इन्फ्लुएंस करेगा। एग्जांपल समझ लो ना यार कि मैं यहां बात कर रहा हूं, in micro economics we talk about individual demand, in macro economics we talk about aggregate demand. उस इंडिविजुअल डिमांड को जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ करे तो एग्रीगेट डिमांड बनेगी, जिसके बारे में हम मैक्रो economics के अंदर बात करेंगे, है ना। तो अगर मैं बोलूं कि भाई माइक्रो economics और मैक्रो economics दोनों अलग-अलग हैं, ऐसा नहीं है, दोनों हैं अलग-अलग। देखो माइक्रो और मैक्रो हम अलग-अलग पढ़ते हैं, लेकिन अगर मैं ब्रॉडली बोलूं तो किसी बड़े डिसीजन को लेने के लिए, किसी बड़ी डिसीजन मेकिंग के लिए दोनों को समझना बहुत जरूरी है। सेकंड समझते हैं, micro economic studies individual economic units, whereas macro economic studies aggregate total economic units और economy as a whole. Demand and supply of a commodity, ये किसमें आते हैं? माइक्रो economics के अंदर। एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई किसमें आते हैं? मैक्रो economics के अंदर। एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई का मतलब है we am talking about the total demand and total supply in the whole economy. But if I am talking about the demand and supply of a commodity in microeconomics, I am talking about the individual demand and individual supply, यानी कि I am talking about the consumer demand and producers supply. ठीक है दोस्त। सेकंड, माइक्रो economics का ऑब्जेक्टिव क्या है? Objective is determination of price of a commodity. मैंने आपको बताया पहले कि मार्केट के अंदर डिमांड एंड सप्लाई को देखते हुए किसी कमोडिटी के प्राइस को डिटरमाइन करना is the major objective of micro economics. बात करते हैं मैक्रो economics की। मैक्रो economics का ऑब्जेक्टिव क्या है? Determination of income and employment of the economy. इन सब बातों को जरूर याद रखना, इनसे क्वेश्चन बनने के बहुत चांसेस हैं। ठीक है जी। तो यहां पर आज हमारा लेक्चर खत्म होता है। अगर आप स्पेशल क्लास, अगर आप Special Classes देखना चाहते हो अनअकैडमी की ऐप में, या फिर आप देखना चाहते हो कि भाई कौन-कौन सी क्लासेस आपको फ्री प्रोवाइड कराई जा रही है अनअकैडमी ऐप के अंदर। देखो अनअकैडमी के अंदर ना कुछ Special Classes होती हैं, उन Special Classes के अंदर आपको हो सकता है कि इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कराए जाएं, हो सकता है कि Special Classes में आपको दो तीन चैप्टर इकट्ठे खत्म करा दिए जाएं, कुछ भी हो सकता है। उन Special Classes को देखने के लिए आपको अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड करना है, और उन अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको अगर आप कोड डालोगे, मेरा कोड SAHILM, तो आप कुछ Special Classes को अनलॉक भी कर सकते हो। देख लो यार, मेरा नाम यूज करें, कुछ आपकी क्लासेस अगर अनलॉक होती हो, कुछ आपका फायदा होता हो तो भाई जरूर करो। जितना फायदा मैं आपको दे सकता हूं as an educator, as your faculty और एज योर बड़े भैया, मैं आपको जरूर दूंगा। अगर आप अनअकैडमी पे मुझे सर्च करना चाहते हो तो you can search me by Unacademy dot com slash Sahil Madaan, यानी कि Unacademy dot com slash Sahil, S A H I L M A D double A N. आप नॉर्मल जाके भी Sahil Madaan सर्च करोगे मैं आपको मिल जाऊंगा। अगर आपको अपने, अ, लैपटॉप पे या पीसी पे सर्च कर रहे हो तो आप इस नाम से मुझे सर्च कर सकते हो। तो आपके लिए थॉट ऑफ द डे है, पढ़ाई कर ली, एक मोटिवेशन थोड़ी सी हो जाए। The best way to predict your future is to create it. The best way to predict your future is to create it.
यानी कि अगर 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 भविष्य में कुछ बनना है, अगर फ्यूचर में कुछ बनना है, बारह बोलते हैं ना लोग, यार मुझे अपना फ्यूचर बनाना है, मुझे अपना फ्यूचर बनाना है, या हम किसी पंडित के पास जाते हैं, हम किसी you know किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं कि बता दो मेरा फ्यूचर क्या है, ये सब बेकार की बातें। अगर आप अपना फ्यूचर बनाना चाहते हो तो उसका सिर्फ एक ही तरीका है। अगर आप अपना फ्यूचर प्रिडिक्ट करना चाहते हो सिर्फ उसका एक ही तरीका है कि मेहनत करो। The best way to predict your future is to create it. It is you and only you who can make your future bright. आज की मेहनत, आज करी गई मेहनत आपको आने वाले एग्जाम के अंदर पास करवा सकती है और आने वाला एग्जाम ये डिसाइड करेगा कि फ्यूचर के अंदर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनेंगे या नहीं बनेंगे। बहुत बच्चे CA Foundation को एक आसान पेपर समझ लेते हैं। मैं बहुत दिल से आप लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि ये गलती ना करें। पहला स्टेप है, अभी आप सिर्फ ट्वेल्थ पास कर कर आए हो, इलेवेंथ में अच्छे से पढ़ाई करी या नहीं करी, ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ाई करी या नहीं करी, किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन हुआ है या नहीं हुआ है, I don't know, लेकिन ये आपके पास एक बेस्ट चांस है अपनी लाइफ को ऐसे टर्न कर देना, उन सब लोगों के मुंह पे जवाब दे देना जो आपको ये बोलते हैं कि ये कुछ नहीं कर सकता, ये कुछ नहीं कर सकती। चौदह दिसंबर, फोर्टीन्थ दिसंबर 2022 से एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। साथ मिलकर मेहनत करेंगे, सारे Educator अपनी जान लगा देंगे आपके एग्जाम को क्लियर कराने के लिए। तो ये मेरा आपसे प्रॉमिस है कि आपके फ्यूचर को क्रिएट करने के लिए आपके साथ साथ मैं ही मेहनत करूंगा, दोनों मिलकर मेहनत करेंगे, आप और मैं, और आपके फ्यूचर को ब्राइट जरूर बनाएंगे। तो आज की क्लास को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much. हमारे चैनल को Subscribe करो अगर आपको हमारी videos अच्छी लगती है और आपको लगता है कि यार मैं ठीक ठाक पढ़ा लेता हूँ और आपका कुछ हेल्प मिल रही है, तो हमारे चैनल को Subscribe करो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। अगर अपने किसी दोस्त को, अगर आपको लगता है कि हमारी वीडियो किसी आपके दोस्त के लिए काम आ सकती है कि मैंने आपको अच्छा पढ़ाया है, तो भाई उसको शेयर कर दो। और बेल आइकन प्रेस करने का पॉइंट क्या है ना कि अब हम आपको डेली आपको क्लासेस मिलेंगी, तो डेली आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगी कि भाई साहिल सर की या किसी भी सर की जो आपको टीचर, बाकी टीचर पढ़ा रहे हैं, उनकी क्लासेस आपको अपलोड हो गई है, भाई लाइव क्लास आ गई है, लाइव क्लास कब आनी है, तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी, जिससे आपकी प्रिपरेशन वीक ना पड़ जाए। तो आज की क्लास को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much. अच्छे से पढ़ाई करो भाई और अपने पेरेंट्स को प्राउड फील कराओ। Bye bye, take care.